हेलो फ्रेंड्स, मैं अजीत कुमार आपके यूट्यूब चैनल Competition Community पे आप सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो आज हमारा tense का ये फिफ्थ लेक्चर है। इसके पहले tense के पिछले चार लेक्चर्स में हम लोगों ने tense के बहुत सारे इंपॉर्टेंट रूल्स एंड कॉन्सेप्ट को सीखा है, जिसके माध्यम से हमने आपको पिछले वीडियोज़ में भी बताया है कि जिसके माध्यम से आप गिवन सेंटेंस को देखते ही उसके tense और वॉइस को आसानी से पहचान सकते हैं और उससे पूछे गए क्वेश्चन को बना सकते हैं। हमने पिछले लेक्चर अर्थात tense के फोर्थ लेक्चर में बताया था कि आज का हमारा ये जो वीडियो सेशन है अर्थात tense का जो फिफ्थ लेक्चर है ये बेहद इंपॉर्टेंट रहने वाला है। क्यों रहने वाला है, आइए इसकी चर्चा एक बार फिर हम आपके साथ करते चले। इसके रेफरेंस में हमने आपको पिछले क्लास में बताया था कि यदि SSC के द्वारा english grammar से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ऐसा अभी तक कोई भी एग्जाम SSC के द्वारा नहीं कंडक्ट किया गया है जिसमें आपके ग्रामर से क्वेश्चन नहीं पूछे जाएं, और SSC के द्वारा ग्रामर से जब भी कभी क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो tense से क्वेश्चन नहीं पूछे जाए, ये हो नहीं सकता, ये पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है। और जब tense से क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो उसमें मैक्सिमम पॉसिबिलिटी होती है कि या तो वो conditional sentense से पूछे, या वो फ्यूचर इंडिफरेंट से पूछे, या पास्ट इंडिफरेंट से पूछे, या फिर पास्ट परफेक्ट से पूछे, और इनमें से किसी से नहीं पूछे तो फिर वो जाता है प्रेजेंट इंडिफरेंट की तरफ और फिर उसके बाद बाकी बचे हुए सभी tenses की तरफ, ठीक है। तो इस वीडियो को अंत तक देखना न भूलें, क्योंकि आज हम लोग conditional sentense भी डील करेंगे, फ्यूचर इंडिफरेंट भी डील करेंगे। तो ये दोनों बेहद इंपॉर्टेंट सेक्शन है tense का। तो ऐसे बेहद इंपॉर्टेंट सेक्शन को और इससे रिलेटेड आइडियाज़ एंड कॉन्सेप्ट को देखने के लिए हमारे वीडियोज़ को पूरे अंत तक देखें, ठीक है। अब आज के क्लास को शुरू करने के पहले हम आपको बताते चलें कि हमारा ये जो बैच है बिल्कुल निःशुल्क है, ठीक है। हम लोग SSC CGL और CHSL की तैयारी अपने इस फ्री वीडियो कोर्स के माध्यम से आप सभी बच्चों को कराना चाहते हैं। ऐसे उन सभी बच्चों का मैक्सिमम तादाद में हम लोग सिलेक्शन करवाना चाहते हैं जो बच्चे किसी भी प्रकार से आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं या जो बच्चे शहरी क्षेत्र में आकर पढ़ाई नहीं कर सकते आर्थिक कारणों से, ठीक है, या ऐसे कोई स्टूडेंट जिनका एक या दो पेपर थोड़ा बहुत वीक हो और वो बच्चा कुछ नंबर से बार बार रिजेक्ट हो जा रहा हो, तो ऐसे उन मैक्सिमम बच्चों का बड़े से बड़े तादाद में हम लोग सिलेक्शन करवा सकें, इसी उद्देश्य के साथ हम लोग ये फ्री ऑफ कॉस्ट बैच लेकर आप सबों के लिए आए हैं। और हम आपको बताते चले कि हमारा या हम सबों का ये जो बैच है इसमें मंडे टू फ्राइडे आपका क्लास चलता है और मंडे टू फ्राइडे आपका जो क्लास चलता है इसमें हम लोग आपको जो कुछ भी पढ़ाते हैं, जहाँ तक कॉन्सेप्ट आपको मंडे टू फ्राइडे तक पढ़ाया गया होता है, जिस किसी भी सब्जेक्ट में, जिस किसी भी टॉपिक में, वहाँ तक के कॉन्सेप्ट पर बेस्ड प्रैक्टिस शीट आपको एवरी संडे हमारे ऐप पे आपको प्रोवाइड कराया जाता है, ठीक है। और इन सभी क्लासेस के आपको पीडीएफ नोट्स भी प्रोवाइड कराए जाते हैं, वो भी कहाँ अवेलेबल है तो ऐप पे अवेलेबल है।
और ये ऐप मिलेगा कहाँ, ऐप पे आप जाके फ्री ऑफ कॉस्ट इसको कैसे यूज़ करेंगे, इसके संदर्भ में आप में से बहुत सारे बच्चे अक्सर परेशान होते हुए दिखाई पड़ते हैं। तो आपको परेशान होने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। इसका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। जैसे ही आप हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएंगे, वहाँ पे आप सबसे ऊपर देखेंगे पीडीएफ डाउनलोड करने का लिंक, ऐसा करके ऑप्शन गिवन है, वहाँ पे लिंक गिवन है। तो आप हमारे ऐप को इंस्टॉल कर लें और ऐप को इंस्टॉल करके उसमें फ्री ऑफ कॉस्ट खुद को रजिस्टर करें। ये कैसे करेंगे, तो आप जब उसमें जाएंगे आपका मोबाइल नंबर मांगा जाता है, मोबाइल नंबर डालिए और मोबाइल नंबर पे आपका एक ओटीपी आता है जिसके माध्यम से आपका मोबाइल नंबर वेरीफाई हो जाता है। और फिर उसके बाद आप जाएंगे हमारे माई कोर्स के ऑप्शन पे, माई कोर्स पे जाएंगे, उसमें आप SSC के सेक्शन में जाएंगे तो हम सबों के सारे वीडियोज़ आपको फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल होंगे और सारे वीडियोज़ के पीडीएफ, सारे प्रैक्टिस सेट और शेड्यूल, ये सारी चीज़ें आपको फ्री ऑफ कॉस्ट वहाँ पे अवेलेबल है। हमारा ये जो वीडियो सेशन है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसमें कहीं भी किसी भी प्रकार का कोई भी हिडन चार्ज इंक्लूड नहीं, ठीक है। तो चलिए अब आज के क्लास को हम लोग फटाफट आगे बढ़ाते हैं। चलते हैं, सबसे पहले हम लोग शुरुआत करते हैं प्रेजेंट, सॉरी शुरुआत करते हैं हम लोग फ्यूचर इंडेफिनिट से। देखिए फ्यूचर इंडेफिनिट का यूज़ हम लोग कब करते हैं, फ्यूचर के किसी भी प्लान्ड एक्शन को बताने के लिए या नॉर्मली फ्यूचर के किसी भी घटना को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं फ्यूचर इंडेफिनिट का। किसका यूज़ करते हैं? फ्यूचर इंडेफिनिट का। जैसा कि आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, वो <coughs> जैसा कि आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, वह कल सुबह चला जाएगा, वो कल आ जाएगा, ये काम होगा, वो काम नहीं होगा, ठीक है। प्रधानमंत्री दिल्ली आने वाले हैं, प्रधानमंत्री कोलकाता जाने वाले हैं। ऐसे इन सभी बातों को बताने के लिए, यानी कि फ्यूचर के रेफरेंस में किसी भी बात को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं फ्यूचर इंडेफिनिट का, ठीक है। और साथ ही साथ फ्यूचर के प्लान्ड एक्शन को बताने के लिए भी हम लोग यूज़ करते हैं फ्यूचर इंडेफिनिट का, ठीक है। देखिए फ्यूचर का जो प्लान्ड एक्शन होता है उसको बताने के लिए तीन tense का यूज किया जाता है। पहला फ्यूचर इंडेफिनिट, दूसरा प्रेजेंट इंडेफिनिट और तीसरा प्रेजेंट कंटिन्यूस। इन तीनों का यूज समान रूप से किया जाता है, ठीक है। तो आइए सबसे पहले, जैसा कि हम आपको tense के फर्स्ट लेक्चर से पढ़ाते आ रहे हैं, जैसा कि आप हमारे बारे में जानते हैं, हम एकदम जीरो लेवल से, basic level से एकदम जहाँ तक हो सकता है वहाँ से नीचे से लेके आपको एडवांस लेवल तक चलेंगे, ठीक है। तो इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए हम शुरुआत करते हैं स्ट्रक्चर के माध्यम से, वो स्ट्रक्चर जो ट्रांसलेशन में आप सबों ने बचपन से पढ़ रखा है, ठीक है, ताकि आपके लिए समझना और रिलेट करना चीज़ों को काफ़ी आसान हो जाए। तो सबसे पहले हम लोग चलते हैं फ्यूचर इंडेफिनिट के स्ट्रक्चर की तरफ और फिर उसके बाद हम लोग चलेंगे ग्रामर के कॉन्सेप्ट की तरफ कि किस तरीके से आपके SSC exam में फ्यूचर इंडेफिनिट से रिलेटेड ग्रामर के कॉन्सेप्ट को यूज़ करके क्वेश्चन पूछे जाते हैं और फिर आप उसको कैसे सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो आइए सबसे पहले हम लोग चलते हैं स्लाइड की तरफ और देखना हम लोग शुरू करते हैं कि हमारा स्ट्रक्चर क्या है।
तो ये रहा फ्यूचर इंडिफिनिट का स्ट्रक्चर। आप सबों को पता है भी, आप सब लोग बचपन से जानते भी हैं, फिर भी हम आपको बता रहे हैं कि इस फर्स्ट वाले स्ट्रक्चर का यूज हम लोग कब करते हैं, तो तब करते हैं जब सेंटेंस फ्यूचर इंडिफिनिट का हो, बट वो कैसा हो, पॉजिटिव हो। सेकंड वाले फॉर्मेट का यूज हम लोग तब करेंगे, सेकंड वाले स्ट्रक्चर का यूज हम लोग तब करेंगे जब सेंटेंस फ्यूचर इंडिफिनिट का हो किंतु वो नेगेटिव हो। थर्ड वाले स्ट्रक्चर का यूज हम लोग तब करते हैं जब सेंटेंस इंटरोगेटिव हो बट पॉजिटिव हो। फोर्थ वाले स्ट्रक्चर का यूज हम लोग तब करते हैं जब सेंटेंस कैसा हो, इंटरोगेटिव हो बट नेगेटिव हो। फिफ्थ वाले स्ट्रक्चर का यूज हम लोग तब करते हैं जब sentence W H interrogative but positive हो। और सिक्स्थ वाले स्ट्रक्चर का यूज हम लोग तब करते हैं जब सेंटेंस डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव हो बट नेगेटिव हो। और सब के सब किसमें हो, तो फ्यूचर में हो। ठीक है, बात समझ में आ रही है। चलिए अब इन सबों पे बेस्ड, इन सारे स्ट्रक्चर्स पे बेस्ड फ्यूचर एंड डिफरेंट के कुछ सेंटेंसेस का एग्जाम्पल हम लोग यहाँ पे देखते हैं। आइए यहाँ पे हम लोग देखना शुरू करें। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ से चलते हैं आगे की तरफ। इनको आप देख लीजिए, इनको आप लिख भी सकते हैं, समझ भी सकते हैं, इनको आप बचपन से यूज़ करते आ रहे हैं। तो अब इसके बाद हम आपको लेकर चलेंगे क्वेश्चन की तरफ, लेकिन क्वेश्चन बनाने के लिए हम लोगों को सबसे पहले समझना होगा इसका ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट। अब देखिए बेहद इंपॉर्टेंट सेक्शन है ये, इसको एकदम बहुत इत्मीनान से पूरे कंसंट्रेशन के साथ इसको आप देखने और समझने का प्रयास कीजिएगा। अब देखिए जैसा कि हमने आपको पास्ट परफेक्ट पढ़ाया था, क्या पढ़ाया था, पास्ट परफेक्ट हमने आपको पढ़ाया था। तो उस समय हमने आपको बताया था कि यदि दो पास्ट के सेंटेंस एक साथ आपको दिखाई पड़े, आपके एग्जाम में दो पास्ट के सेंटेंस एक साथ यूज किए जाएं, तो दोनों में कम से कम एक एक वर्ब तो रहता ही रहता है। तो आपको सिर्फ ये चेक करना होता है कि दोनों में से वो वर्ब या एक्शन जो दोनों में से पहले कंप्लीट हो गया था, दोनों में से पहले कंप्लीट हो चुका था, उसको बताने के लिए चाहे उसको हम लोग लेफ्ट में रखें या राइट में रखें, लेफ्ट में रखें या राइट में रखें, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, उसमें आफ्टर या बिफोर लगा हो अथवा नहीं लगा हो। हमने यही बताया था कि यदि दो पास्ट का सेंटेंस एक साथ आए तो दोनों में से वो वर्ब या वो एक्शन जो पहले कंप्लीट हो चुका था उसको बताने के लिए उसको हम लोग रखते हैं पास्ट परफेक्ट में, और दोनों में से जो बाद में कंप्लीट हुआ था उसको बताने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं पास्ट इंडेफिनिट अर्थात वर्ब का सेकंड फॉर्म। ठीक है, बातें याद आ रही है, ठीक है, क्लियर है। अब इस रूल पे बेस्ड बहुत सारे क्वेश्चन भी हम लोगों ने एसएससी प्रीवियस ईयर में पूछे गए जो थे उनको सॉल्व किया था। ठीक है, अब यहाँ पे फ्यूचर इंडेफिनिट में भी कुछ इसी तरीके की बातें हैं। अब आप कहेंगे कि पास्ट परफेक्ट से फ्यूचर इंडेफिनिट का क्या रिलेशन है, हम आपको बताते चले। देखिए अब यहाँ पे आपको दो फ्यूचर का सेंटेंस गिवन होगा। किस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाएगा, दो फ्यूचर के सेंटेंस आपको एक साथ गिवन रहेंगे। अब इसका कॉन्सेप्ट यह है कि यदि दो फ्यूचर का सेंटेंस एक साथ गिवन हो तो दोनों में शैल विल का यूज नहीं करेंगे।
दोनों में शैल विल का यूज हम लोग नहीं करेंगे। आप इस बात को ठीक से समझिए, दोनों में शैल विल का यूज हम लोग एक साथ नहीं कर सकते, साइमल्टेनियसली नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते भाई? अब ये आपके मन में क्वेश्चन आना चाहिए। अब इनका कॉन्सेप्ट ये है कि वो सेंटेंस, वो फ्यूचर का सेंटेंस, फ्यूचर इंडिफिनिट का वो सेंटेंस जो किसी भी टाइम और कंडीशन इंडिकेटिंग वर्ड से स्टार्ट हो, फ्यूचर इंडिफिनिट का वो सेंटेंस जो किसी भी टाइम और कंडीशन इंडिकेटिंग वर्ड से स्टार्ट हो। बात को ठीक से समझिएगा, फ्यूचर इंडिफिनिट का वो सेंटेंस जो किसी भी टाइम और कंडीशन इंडिकेटिंग वर्ड से स्टार्ट हो, उसमें हम लोग शैल विल का यूज नहीं करेंगे, उसमें हम लोग शैल विल का यूज नहीं करेंगे। अब आपके मन में फिर एक क्वेश्चन आएगा, ये टाइम और कंडीशन इंडिकेटिंग वर्ड क्या होता है, और यदि उसके बाद जो सेंटेंस स्टार्ट होगा उसमें यदि हम लोग शैल विल का यूज नहीं करेंगे तो वो फ्यूचर की बात को कैसे एक्सप्रेस करेगा। ये क्वेश्चन आप सबों के मन में जरूर से आना चाहिए। तो जो टाइम और कंडीशन इंडिकेटिंग वर्ड के बाद फ्यूचर वाला सेंटेंस शुरू होगा उसको हम लोग लिखते हैं प्रेजेंट इंडिफिनिट में। किसमें लिखते हैं? प्रेजेंट इंडिफिनिट में लिखते हैं। लेकिन वो बात किसकी करता है? वो बात करता है फ्यूचर इंडिफिनिट की, है ना सस्पेंस की बात, ठीक है। तो आइए अब यहाँ पे हम आपको थोड़ा सा डिटेल में समझाने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले हम आपको टाइम और कंडीशन इंडिकेटिंग वर्ड लिखवाते चले। देखिए, यदि किसी भी सेंटेंस में या कोई भी फ्यूचर का जो सेंटेंस है वो यदि when, when, as soon as, as soon as, so long as, as long as, as long as, till, until, till, until, unless, unless, if, in case, suppose, suppose, etcetera, ऐसे किसी भी वर्ड से स्टार्ट हो। अब ये देखिए, ये सारे के सारे क्या हैं, तो ये सारे के सारे आपके टाइम इंडिकेटिंग वर्ड है, ये कंडीशन इंडिकेटिंग वर्ड है, ठीक है। अब जरा इनको ध्यान से आप देखिए, ऐसे किसी भी वर्ड के तुरंत बाद यदि कोई भी फ्यूचर इंडिफिनिट का सेंटेंस लिखना हो तो उसमें शैल विल का यूज हम लोग नहीं करेंगे। किसका यूज नहीं करेंगे? तो उसमें हम लोग शैल विल का यूज नहीं करेंगे। तो करेंगे क्या, उसको लिखेंगे हम लोग फ्यूचर इंडिफिनिट का जो सेंटेंस होगा उसमें शैल विल का यूज नहीं करेंगे, उसमें हम लोग यूज करेंगे प्रेजेंट इंडिफिनिट का। किसका यूज करेंगे? प्रेजेंट इंडिफिनिट का। और वो बात किसकी करेगा? तो वो बात करेगा फ्यूचर इंडिफिनिट का, ठीक है। अभी भी हमें लगता है कि आप में से बहुत सारे बच्चों को यहाँ पे अभी भी कंफ्यूजन है या होगा। अब इसका एक दो एग्जाम्पल होना चाहिए, बिना एग्जाम्पल का ये समझ में हम लोगों को आएगा नहीं। जैसे हम आपसे कहते हैं कि जैसे ही मैं, जैसे ही मैं, मान लीजिए हमने आपसे, आपसे कुछ पैसे उधार ले रखे हैं, जैसे ही मैं अपने घर लौटूंगा, होम टाउन लौटूंगा, आपके पैसे मैं रिटर्न कर दूंगा, ठीक है। अब जरा ये इसका एक एग्जाम्पल ले लें, इसी सेंटेंस को हम लोग लिखते हैं as soon as, as soon as I will return, I will return to, to my home town, to my home town, I will, I will return, I will return your money, I will return your money. अब जरा इस क्वेश्चन में आप ध्यान से देखिए, आपको क्या-क्या चीज़ें दिखाई दे रही है। तो आपको कुछ चीज़ें दिखाई दे रही होगी। सबसे पहले ये एज सुन एज, फिर यहाँ दिखाई दे रहा है विल, विल के साथ देखिए ये क्या है, ये है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। फिर यहाँ भी दिखाई दे रहा है विल, विल के साथ ये क्या है, ये भी है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। अर्थात ये सेंटेंस भी फ्यूचर में दिखाई दे रहा है, ये सेंटेंस भी आपको फ्यूचर में दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे हमें इससे कोई मतलब नहीं होता, अब यहाँ पे हम लोगों को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई मतलब नहीं होता कि ये पहले वाले सेंटेंस में लगा है या ये दूसरे वाले सेंटेंस में लगा है। देखिए दूसरा सेंटेंस कॉमा के बाद स्टार्ट हो रहा है, तो एज सुन एज अगर यहाँ लगा होता तो इस पार्ट में शैल विल का यूज नहीं होता। लेकिन अभी इस क्वेश्चन में एज सुन एज कहाँ लगा है, ये टाइम इंडिकेटिंग वर्ड कहाँ लगा हुआ है भाई, तो ये पहले वाले सेंटेंस के साथ लगा है। तो यही हम आपको समझा रहे थे कि यदि कोई भी सेंटेंस, जैसे मान लीजिए ये दो सेंटेंस हैं, ये दो सेंटेंस हैं, हम यहाँ पे आपको लिख के दिखा रहे हैं, ठीक है। हम एक इफ का एग्जाम्पल लेते हैं, हम किसका एग्जाम्पल ले रहे हैं, इफ का एग्जाम्पल ले रहे हैं, कंडीशन वाले वर्ड का एग्जाम्पल ले रहे हैं। अब यहाँ पे दो सेंटेंस है, दोनों फ्यूचर वाले सेंटेंस है, ये भी फ्यूचर और ये भी फ्यूचर, ये भी फ्यूचर और ये भी फ्यूचर। इसको ठीक से समझना भाई सब लोग, ठीक है। तो इसको ठीक से समझिएगा, क्योंकि इससे यदि क्वेश्चन पूछा जाएगा तो क्वेश्चन गलत होता ही नहीं है। मतलब इस कॉन्सेप्ट को आप सीख लिए तो आपके दो नंबर पक्के, और इस कॉन्सेप्ट को यदि आप, अ, नहीं सीखे तो आपके ढाई नंबर गए, ठीक है। बात समझ में आ रही है। तो आइए इनको हम लोग सीखने का यहाँ से प्रयास करते हैं। अब हम आपको समझा ये रहे थे कि देखिए ये क्या है, ये कंडीशन, ये कंडीशन बताने वाला वर्ड। तो कंडीशन बताने वाले वर्ड के बाद यहाँ जो सेंटेंस आएगा इसमें हम लोग शैल विल का यूज नहीं कर सकते, इसमें शैल विल का यूज नहीं कर सकते, यहाँ भी हम लोग शैल विल का यूज नहीं कर सकते। इस बात को आप ठीक से समझिए, यहाँ पे हम लोग शैल विल का यूज नहीं कर सकते, शैल विल का यूज यहाँ पे नहीं होगा और यहाँ भी शैल विल का यूज नहीं होगा। अब यहाँ पे किसका यूज होगा, तो यहाँ पे यूज होगा प्रेजेंट इंडिफरेंट। अब प्रेजेंट इंडिफरेंट आप पहले पढ़ चुके हैं tense के सेकंड लेक्चर में, और वहाँ पे हमने आपको बताया था कि प्रेजेंट इंडिफरेंट का मीनिंग क्या होता है। तो प्रेजेंट इंडिफरेंट का मीनिंग होता है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, ठीक है। वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या वर्ब का फिफ्थ फॉर्म या डू डज के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। बात समझ में आ रही है। तो यहाँ पे हम लोग वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या वर्ब का फिफ्थ फॉर्म या डू डज के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, डू डज के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, यही यूज करेंगे। यहाँ पे शैल विल आएगा, इससे हमें कोई आपत्ति नहीं है। यहाँ पे शैल विल लिखा जाए या नहीं लिखा जाए, यहाँ पे यदि प्रेजेंट आना चाहे आ सकता है, हमें कोई दिक्कत नहीं है।
शैल विल के साथ आना चाहे आ सकता है, हमें इससे कोई दिक्कत नहीं है। और यही सेम कंडीशन यहाँ भी अप्लाइड होता है कि यहाँ भी शैल विल आना चाहे आ सकता है, अर्थात यहाँ फ्यूचर आना चाहे आ सकता है। शैल विल का यूज किया, किया गया हो क्वेश्चन में तो भी हमें कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे यदि शैल विल का यूज़ नहीं किया गया हो, यहाँ पे प्रेजेंट इंडिफिनिट हो, अर्थात वर्ब के फर्स्ट फॉर्म या वर्ब के फिफ्थ फॉर्म का यूज़ किया गया हो तो भी हमें यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। बात समझ में आ रही है। अब इसी कॉन्सेप्ट का यूज यहाँ पे देखिए आपको देखने को मिल रहा है। तो ये क्या है, ये टाइम इंडिकेटिंग वर्ड है। तो टाइम और कंडीशन इंडिकेटिंग वर्ड के बाद पहला सेंटेंस कौन सा आ रहा है, ये वाला है हमारा पहला सेंटेंस। तो इस सेंटेंस में शैल विल का यूज हम नहीं कर सकते, और यदि करेंगे तो ये ग्रामर की गलती बनेगी। इसको ठीक करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से विल को सिंपली रिमूव कर देंगे। अब ये देखिए आई क्या है, तो आई को हम लोग मानते हैं प्रेजेंट में प्लूरल, और इसके साथ वर्ब का कौन सा फॉर्म यूज करते हैं, फर्स्ट फॉर्म। अब देखिए ये लग गया। अब ये जो सेंटेंस है इसका tense कहाँ दिख रहा है, इसका tense दिख रहा है प्रेजेंट इंडिफिनिट में। कहाँ पे, प्रेजेंट इंडिफिनिट में। तो कहाँ पे दिख रहा है ये, प्रेजेंट इंडिफिनिट में। लेकिन ये बात किसकी करेगा, ये कौन सा सेंस एक्सप्रेस करेगा, तो ये बात करेगा फ्यूचर इंडिफिनिट का। ये सेंस एक्सप्रेस करेगा फ्यूचर इंडिफिनिट का। ये बात समझ में आ रही है, ठीक है। तो आइए अब इसी कॉन्सेप्ट पर बेस्ड हम लोग चलते हैं स्लाइड की तरफ और आपके एसएससी प्रीवियस ईयर में पूछे गए कुछ क्वेश्चन को लगाते हैं, ठीक है। तो आइए शुरुआत करते हैं हम लोग यहाँ से स्लाइड के तरफ चलते हैं और क्वेश्चन को लगाना शुरू करते हैं। आप इस क्वेश्चन को देखिए जरा, ये कब पूछा गया, आपके सीजीएल 2020 का क्वेश्चन है। आप यहाँ पे देखिए इस क्वेश्चन में आपको दिखाई क्या क्या दे रहा है। सबसे पहले आप यदि यहाँ पे नोटिस करेंगे, ध्यान देंगे तो आपको यहाँ दिखाई देगा इफ। क्या दिखाई देगा, इफ दिखाई देगा। अब जरा ध्यान से देखिए, ये इफ आ गया, इफ के पहले एक सेंटेंस है, इसमें देखिए ये फ्यूचर, if के बाद एक सेंटेंस है, देखिए इसमें ये क्या लगा होना चाहिए, तो इसमें फ्यूचर का यूज हम नहीं कर सकते। इसमें हम किसका यूज करेंगे, प्रेजेंट इंडिफिनिट का यूज करेंगे। इस वाले पार्ट से हमें कोई मतलब नहीं होता, इससे हमें कोई मोहब्बत नहीं होता। बात समझ में आई? तो इसकी कहानी खत्म। अब हमें कंसंट्रेट कहाँ करना है, इफ के बाद वाले पार्ट में। इफ के बाद वाला जो पार्ट है इसमें शैल विल का यूज नहीं होना चाहिए, नहीं किया गया है, ठीक है। अब क्या यूज होना चाहिए, प्रेजेंट इंडिफिनिट का, तो या तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म या तो वर्ब का फिफ्थ फॉर्म या do does के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। अब देखिए चूंकि सेंटेंस यहाँ नेगेटिव है, यहाँ नॉट लगा हुआ है, नॉट लगा हुआ है तो do does का यूज होगा। यहाँ पे देखिए ही है, ही के साथ क्या यूज करते हैं, डज, तो ये पार्ट तो करेक्ट हो गया। अब आप याद कीजिए हमने आपको प्रेजेंट इंडिफिनिट में बताया था और पिछले सारे लेक्चर्स में हमने इसको चिल्ला चिल्ला कर आपको समझाया है, बताया है। Do does के साथ वर्ब का कौन सा फॉर्म आता है, तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है। Do does के साथ वर्ब का कौन सा फॉर्म आता है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे मेंड में एस लगा हुआ है। अब मेंड में ये जो एस लगा है, इस एस को हम लोग क्या करें, यहाँ से रिमूव कर देंगे तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, सेंटेंस हमारा करेक्ट हो जाएगा। अब इसका आंसर आप जरा ढूंढिए।
तो हमारा आंसर क्या बनेगा? डज नॉट मेंड। यहाँ देखिए आंसर क्या गिवन है? ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। इस सेकंड वाले क्वेश्चन को जरा देखिए, सेकंड वाले क्वेश्चन में हमें क्या देखने को मिल रहा है? ये देखिए यहाँ पे क्या मिल रहा है? इफ लगा हुआ है। क्या लगा हुआ है? इफ लगा हुआ है। इफ के बाद वाले पार्ट में देखिए ये क्या है? गेट्स, यानी कि ये क्या है? वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। वर्ब का कौन सा फॉर्म? फिफ्थ फॉर्म। अर्थात इफ के बाद वाला जो पार्ट है वो किसमें लिखा हुआ है? प्रेजेंट इंडिफिनिट में। तो ये पार्ट तो मेरा करेक्ट हो गया। इफ के बाद वाले पार्ट में यहाँ पे कहीं कोई एरर नहीं। अब चूंकि यहाँ पे एरर के लिए आपको ये सेंटेंस इंप्रूवमेंट का पार्ट दिया गया है, इसमें बताना है क्या करें। अब देखिए माई नीस, ठीक है, अब नीस कैसा है? सिंगुलर है, ठीक है। अब नीस यदि सिंगुलर है और ये यदि प्रेजेंट इंडिफिनिट में होता तो पिक में एस लगा होता, पिक में एस नहीं लगा हुआ है तो या तो पिक में एस वाला ऑप्शन गिवन होगा नीचे, या नहीं तो यहाँ पे सेल will का यूज हम लोग करेंगे, ठीक है। इन्हीं दोनों में से किसी एक ऑप्शन का हम लोग यूज करेंगे। तो यहाँ देखिए पिक्स मी अप ये हो सकता है। दूसरा ये देखिए विल हैव होगा नहीं, नो सब्स्टिट्यूशन होगा नहीं, क्योंकि ये गिवन पार्ट पहले से रॉन्ग है। अब ये देखिए विल पिक मी अप, ये दोनों ही ऑप्शन करेक्ट है, ये दोनों ही ऑप्शन करेक्ट है। अब दोनों ऑप्शन जब करेक्ट है तो ऐसे सिचुएशन में हम लोग प्रेफर करेंगे सेल विल वाले को। किसको प्रेफर करेंगे? सेल विल वाले को प्रेफर करेंगे। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा ये। तो मेरा आंसर क्या हो गया? My niece will pick me up from the station if she gets short leave from her office, ठीक है। चलिए आगे बढ़े हम लोग। अब देखिए आप में से कुछ बच्चों को फिर यहाँ पे मन में डाउट आएगा, सर इसका हिंदी मीनिंग समझाते नहीं हैं, हिंदी मीनिंग समझाए बिना क्वेश्चन को यूं ही बनाए जा रहे हैं, बताए जा रहे हैं। तो भाई हम आपको पहले के क्लासेस में बता चुके हैं, अभी भी हम आपको रिपीट कर रहे हैं। देखिए आप जो हिंदी के चक्कर में रहते हैं तो हिंदी का चक्कर आप छोड़ दीजिए। क्यों छोड़ दे भाई? क्योंकि आपके एग्जाम में आपके पास इतना टाइम नहीं होता कि आप वहाँ जाके इसको हिंदी में ट्रांसलेट करेंगे, ठीक है, पहली बात। दूसरी बात कि हम जैसे आपको सिखा रहे हैं, जैसे हम आपको बता रहे हैं, आप इस कॉन्सेप्ट का यूज़ करके देखिए। आप कहीं से किसी भी बुक से, किसी भी प्रीवियस ईयर से या किसी भी बुक से आप क्वेश्चन को लगाइए, आपसे क्वेश्चन नहीं बने तो आप हमें कंप्लेन कीजिए, ठीक है। हम आपके कंप्लेन का बहुत स्वागत करते हैं, ठीक है। कम से कम इस बहाने भी आप पढ़ लेंगे, और यदि आप पढ़ेंगे तो सिलेक्शन आपका हो जाएगा, और सिलेक्शन हो जाएगा तो मेरा उद्देश्य पूरा हो जाएगा, ठीक है। बात समझ में आ रही है? तो चलते हैं यहाँ से आगे अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है हमारा। अगले क्वेश्चन में फिर से आप देखिए यहाँ पे आपको क्या दिखाई दे रहा है, इफ। अब इफ के बाद देखिए ये ही डज नॉट रीच, तो ये वाला पार्ट तो करेक्ट हो गया, ही के साथ डज यूज होता है, और चूंकि सेंटेंस नेगेटिव है तो डू डज यूज होगा, ही के साथ डज लगा हुआ है, ये पार्ट करेक्ट हो गया, और डू डज के साथ वो आपका फर्स्ट फॉर्म आता है, ये पार्ट भी करेक्ट है। तो इस पहले वाले सेंटेंस में यहाँ तक वाले में तो कहीं कोई एरर नहीं है। अब हम लोग आते हैं दूसरे वाले में। दूसरा पार्ट किस में होना चाहिए, तो या तो वो प्रेजेंट में होगा या तो वो फ्यूचर में होगा। अब देखिए यहाँ पे ये विल क्या होता है, फ्यूचर में। विल का पास लिखा हुआ है वुड, विल का पास क्या लिखा हुआ है, वुड लिखा हुआ।
जो गलत है। अब देखिए कोई भी मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब हो उसके साथ हम लोग वर्ब का कौन सा फॉर्म यूज करते हैं, तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज करते हैं। ये बात भी हमने आपको कई बार बताई है। अब यहाँ पे एक और चीज़ सीखनी है, आइए हम लोग उसको सीखना भी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले बोर्ड को थोड़ा हम क्लीन कर लें ताकि उस कॉन्सेप्ट को हम आपको बता सकें। अब देखिए यहाँ पे हो क्या रहा है, यहाँ पे वुड का यूज़ कर लिया गया जो गलत है। तो तरीके से होना क्या चाहिए था कि यहाँ पे विल का यूज होना चाहिए था, क्योंकि ही के साथ सेल नहीं आता, ही के साथ हम लोग क्या यूज़ करते हैं, तो विल का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे होना चाहिए था विल। अब देखिए जरा ध्यान से, ये विल लिखेंगे तो ये विल क्या है, हेल्पिंग वर्ब है। विल क्या है, हेल्पिंग वर्ब है। और ये मिस क्या है, मेन वर्ब है, ठीक है। ये मिस क्या है, मेन वर्ब है। अब इसको समझने के लिए थोड़ा सा हम आपको लेकर चलते हैं बोर्ड की तरफ, और यहाँ पे हम आपको थोड़ा सा समझाते चले। ये कॉन्सेप्ट है एडवर्ब का। कहाँ, किसका कॉन्सेप्ट है, एडवर्ब का। ये हम लोगों को कहाँ पढ़ना है, एडवर्ब में पढ़ना है, ठीक है। तो एडवर्ब का कॉन्सेप्ट ये कहता है कि एडवर्ब आता कहाँ पे है, एडवर्ब हम लोग कहाँ पे यूज़ करें भाई। तो एडवर्ब का यूज़ हम लोग कहाँ पे करेंगे, इसको ठीक से समझिए। यदि किसी भी सेंटेंस में हेल्पिंग वर्ब गिवन हो, एच वी यानी कि हेल्पिंग वर्ब, और हम यहाँ लिख रहे हैं एम बी, एम बी यानी कि मेन वर्ब, तो यदि किसी भी सेंटेंस में हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब दोनों प्रेजेंट हो, यदि किसी भी सेंटेंस में हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब दोनों प्रेजेंट हो, तो एडवर्ब का यूज करते हैं दोनों के बीच में। कहाँ यूज करते हैं, हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब दोनों के बीच में यूज करते हैं। और तो और आगे चल के हम लोगों को पढ़ना ही है, हम अभी के अभी आपको थोड़ा सा बताते चलें। एडजेक्टिव के लास्ट में एल वाई लगाकर हम लोग क्या बनाते हैं, तो हम लोग बनाते हैं एडवर्ब। क्या बनाते हैं, एडवर्ब बनाते हैं। एडजेक्टिव के लास्ट में एल वाई ऐड करके हम लोग उसको क्या बनाते हैं, तो एडवर्ब बनाते हैं, ठीक है। बात समझ में आ रही है। अब चलिए इसको समझने के बाद हम आपको लेकर चलते हैं फिर से स्लाइड की तरफ, और अब इस क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे सॉल्व करते हैं। तो ये देखिए, ये श्योर क्या है, ये श्योर है एडजेक्टिव। श्योर क्या है, श्योर है एडजेक्टिव। तो इसको क्या बनाना होगा, चूंकि ये हेल्पिंग वर्ब है, ठीक है, और ये मिस क्या है, तो ये है हमारा मेन वर्ब। अब हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब दोनों के बीच में ये लिखा हुआ है एडजेक्टिव, तो एडजेक्टिव को क्या बनाना होगा, एडवर्ब। तो एडजेक्टिव के लास्ट में क्या लगा दें, एल वाई ऐड कर दें इसमें, तो क्या बन जाएगा, एडवर्ब बन जाएगा। अब इससे रिलेटेड आप जरा ऑप्शन ढूंढिए। तो सबसे पहले यहाँ क्या होना चाहिए था, विल की जगह, सॉरी वुड की जगह विल होना चाहिए था, या तो ये होगा या तो ये होगा, यानी कि option number C cancel, option number B cancel. अब देखिए will sure, ये देखिए ये विल क्या है, हेल्पिंग वर्ब, ये मिसिंग क्या है, मेन वर्ब, फिर से ये बीच में क्या है, एडजेक्टिव, तो ये ऑप्शन भी हमारा रॉन्ग हो गया। यहाँ देखिए ये will helping verb, ये मिस मेन वर्ब, और ये श्योरली, देखिए श्योर में एल वाई लग गया, ये बन गया एडवर्ब, तो हमारा करेक्ट आंसर बन गया ऑप्शन नंबर डी। ये बात समझ में आ गई होगी आप सबों को।
यहाँ से आगे निकलते हैं हम लोग। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इफ यू ट्राइज, ये देखिए इफ यू ट्राइज, यहाँ देखिए सबसे पहले इफ है, ये कंडीशनल वर्ड लगा हुआ है। और यहाँ देखिए डोंट थिंक, ये देखिए डू डज के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आ गया, ये प्रेजेंट इंडिफिनिट, तो ये प्रेजेंट इंडिफिनिट में हो सकता है, ये फ्यूचर इंडिफिनिट में हो सकता है, यही बात हमने आपको पढ़ाया है। किंतु किसी भी टाइम और कंडीशन इंडिकेटिंग वर्ड के तुरंत बाद यहाँ जो सेंटेंस लिखा जाएगा वो हमेशा और हमेशा रहेगा प्रेजेंट इंडिफिनिट में, लेकिन वो बात करेगा फ्यूचर इंडिफिनिट की। बात समझ में आ रही है? यही बात हमने आपको सिखाया था। तो यहाँ ट्राइज है प्रेजेंट इंडिफ, अब ये प्रेजेंट इंडिफिनिट में तो है, लेकिन अब आप जरा यहाँ पे ध्यान दीजिए, ये यू है, यू क्या है, प्लूरल है, तो यू के साथ हम लोग वर्ब का कौन सा फॉर्म यूज करते हैं, हम लोग यूज करते हैं यू के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। तो यहाँ ट्राइज की जगह क्या होना चाहिए था, ट्राई होना चाहिए था। अब आप ऑप्शन जरा ढूंढ लीजिए, ऑप्शन में ये देखिए ऑप्शन नंबर डी में लिखा हुआ ट्राई, तो इस सेकंड वाले क्वेश्चन का आंसर क्या हो गया, ऑप्शन नंबर डी हो गया। ठीक है, बात समझ में आ गई। चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं हम लोग, इसको पहले क्लीन कर लें, कुछ और क्वेश्चन हम आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए, ये आपके स्क्रीन पे कुछ क्वेश्चन दिखाई पड़ रहे हैं। अब इन सारे क्वेश्चन के आंसर आप कहाँ करेंगे, स्क्रीनशॉट में, स्क्रीनशॉट लेके इसका करेंगे कमेंट बॉक्स में। ठीक है, <clears throat> तो वीडियो को पॉज कर लेंगे, पॉज करके आप इनका क्वेश्चन का आंसर बना के, इन सारे, इन दोनों क्वेश्चन के आंसर बना के आप इसका आंसर कहाँ करेंगे, कमेंट बॉक्स में। चलिए अब हम इनको थोड़ा सा मैच कर लें आपके साथ, चूँकि ये रिसेंट ईयर में पूछे गए क्वेश्चन है। अब देखिए यहाँ पे ये अनलेस क्या बता रही है, फिर से कंडीशन बता रहा है। ऊपर वाले में इफ, तो ऊपर वाले को हम छोड़ देते हैं। अब यहाँ पे देखिए अनलेस आ गया, अनलेस के बाद देखिए यहाँ पे विल लगा हुआ है, तो अनलेस के बाद जो सेंटेंस आता है, अनटिल के बाद जो सेंटेंस आता है, टिल के बाद जो सेंटेंस आता है, व्हेन के बाद आता है, इफ के बाद आता है, इन केस के बाद आता है, सपोज के बाद आता है, इनमें हम लोग सेल विल का यूज नहीं करते हैं। तो यहाँ से क्या करना होगा, सिंपली इस विल को रिमूव कर देना होगा। अब ये क्या हो गया, इनवाइट हो गया वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, और यू के साथ क्या लगता है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज किया जाता है। तो इस कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग अब ये सेंटेंस हमारा करेक्ट हो जाएगा और इसके पहले वाले पार्ट से हमें कोई मतलब नहीं है। यदि ये पार्ट करेक्ट होता तो हम चलते पीछे वाले पार्ट में, क्या वहाँ पे कोई एरर है या वहाँ पे क्या किसी एरर की गुंजाइश है। ठीक है, चूँकि इस पार्ट में ही एरर हमें मिल गया तो हमें पीछे वाले पार्ट में जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। ठीक है, चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या होगा, आंसर जरा ढूंढ लीजिए आप। आंसर क्या बनेगा, सिंपली होगा यू इनवाइट. ठीक है, न कि इनवाइटेड, तो आंसर बनेगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, अब चलिए यहाँ से हम लोग चलते हैं आगे, और अब यहाँ ये जो कुछ क्वेश्चन दिखाई दे रहे हैं इनको भी आप सिमिलर पैटर्न पे बना सकते हैं। यहाँ भी देखिए ऊपर वाले क्वेश्चन में आपको क्या दिख रहा, दिखाई दे रहा है, तो ऊपर वाले क्वेश्चन में दिख रहा है आपको अनलेस। ठीक है, नीचे वाले क्वेश्चन में जरा ध्यान दीजिए, यहाँ देखिए आपको क्या दिखाई दे रहा है, विल। विल के बाद क्या आएगा, वो आपका फर्स्ट फॉर्म आएगा। अब ये मीनिंग बेस्ड है, अब ये मीनिंग बेस्ड है। It has been announced that after a gap of almost two months domestic flight services will. अब क्या होगा, जो डोमेस्टिक सर्विसेज, अ, अ, फ्लाइट के जो थे रुके हुए थे वो फिर से क्या होगा, फिर से कंटिन्यू होगा, यानी वो रिज्यूम करेगा। हमारा आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, नेक्स्ट अब इसके बाद हम लोग चलेंगे, यहाँ के बाद चलेंगे अब हम लोग कंटिन्यूअस की तरफ। तो यहाँ पे ऐसे ये बहुत सारे क्वेश्चन हैं, इन सारे क्वेश्चन का आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इनका आंसर आप कहाँ करेंगे, कमेंट बॉक्स में करेंगे। ठीक है, अब यहाँ आते हैं हम लोग फ्यूचर कंटिन्यूअस में। तो ये रहा फ्यूचर कंटिन्यूअस का स्ट्रक्चर। इसका यूज हम लोग तब करते हैं, फर्स्ट वाले स्ट्रक्चर का यूज हम लोग तब करते हैं जब सेंटेंस पॉजिटिव हो, सेकंड वाले का तब जब सेंटेंस नेगेटिव हो, थर्ड वाले का तब जब सेंटेंस इंटरोगेटिव बट पॉजिटिव हो, फोर्थ वाले का तब जब सेंटेंस इंटरोगेटिव बट नेगेटिव हो, फिफ्थ वाले का तब यूज करते हैं जब sentence W H interrogative but, uh, positive हो, सिक्स्थ वाले का स्ट्रक्चर हम लोग तब यूज करते हैं जब sentence W H interrogative but negative हो। ठीक है, और फ्यूचर कंटिन्यूअस में हो। अब इसको हम लोगों को ज़्यादा फोकस नहीं करना है क्योंकि फ्यूचर में जो चार tense होते हैं उसमें फ्यूचर इंडिफिनिट से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन मिलते हैं, फ्यूचर कंटिन्यूअस से कोई क्वेश्चन कभी भी आपको देखने को नहीं मिलते। ये इग्नोर्ड सेक्शन है आपके SSC exam का। ठीक है, तो इसको ज़्यादा फोकस हम लोग नहीं करेंगे। इनके कुछ सेंटेंस बेस्ड एग्जाम्पल हैं। तो इसके बाद अब हम लोग यहाँ से चलते हैं आगे फटाफट। अब यहाँ पे आते हैं हम लोग फ्यूचर परफेक्ट। ये फ्यूचर परफेक्ट का स्ट्रक्चर है। इसका पहले वाले का यूज़ हम लोग तब करते हैं जब सेंटेंस पॉजिटिव हो, और बाकी चीज़ें आप जान ही रहे हैं। हम पिछले क्लास से आज के क्लास में भी लगातार इस बात को रिपीट करते आ रहे हैं कि कब पॉजिटिव होगा तो कौन सा यूज होगा, नेगेटिव होगा तो कौन सा यूज होगा, इंटरोगेटिव पॉजिटिव होगा तो कौन सा यूज होगा, इंटरोगेटिव नेगेटिव होगा तो कौन सा यूज होगा, डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव पॉजिटिव होगा तो कौन सा यूज होगा, और डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव नेगेटिव होगा तो कौन सा यूज होगा। ठीक है, चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं, कुछ सेंटेंस में एग्जाम्पल लेते हैं। अब इसमें देखिए, ये जो हम लोग पढ़ते हैं इसमें एक ही कॉन्सेप्ट पर बेस्ड कभी-कभी क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, इससे कोई क्वेश्चन क्रिएट नहीं होते, इनके फ्यूचर परफेक्ट से कोई भी क्वेश्चन क्रिएट नहीं होते। क्रिएट अगर होता है तो उसका सिर्फ और सिर्फ एक ही सेक्शन होता है। तो उसके लिए हम आपको लेकर चलते हैं बोर्ड की तरफ और यहाँ पे हम आपको समझाते चले कि वो कौन सा सेक्शन है जिससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। देखिए, फ्यूचर परफेक्ट में कभी-कभी टाइम इंडिकेटिंग वर्ड अवेलेबल होता है। फ्यूचर परफेक्ट में कभी-कभी टाइम इंडिकेटिंग वर्ड प्रेजेंट होता है, और यदि उसमें टाइम इंडिकेटिंग वर्ड प्रेजेंट हो तो चूंकि हम सबों का बचपन से एक माइंडसेट बना हुआ है, टाइम इंडिकेटिंग वर्ड के साथ हम लोग क्या यूज करते हैं, तो हम लोग यूज करते हैं सिंस और फॉर का। किसका यूज करते हैं? सिंस और फॉर का यूज करते हैं। बात समझ में आ रही है, किंतु आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि फ्यूचर परफेक्ट में और फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस में दोनों में से किसी में भी हम लोग सिंस का यूज नहीं करते।
फ्यूचर परफेक्ट में सिंस फॉर का यूज नहीं होता, फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस में सिंस का यूज नहीं होता, ठीक है। फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस में फॉर और फ्रॉम का यूज होता है। किसका यूज होता है? फॉर और फ्रॉम का यूज हम लोग करते हैं। इस बात को ठीक से समझिए, ध्यान से समझिए। देखिए कैसे, अब इसका एक एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे मान लीजिए इसमें टाइम इंडिकेटिंग वर्ड कभी भी पूछा जाए या इंक्लूड हो, फ्यूचर परफेक्ट की हम बात कर रहे हैं, फ्यूचर परफेक्ट में यदि कभी भी कोई भी टाइम इंडिकेटिंग वर्ड आए तो इसमें हम लोग बाई का यूज़ करते हैं या बिफोर का यूज़ करते हैं। किसका यूज़ करते हैं? बाई या बिफोर का यूज़ करते हैं। अब बाई और बिफोर में क्या सिमिलरिटी है, क्या समानता है, क्या असमानता है, किस कंडीशन में इनका यूज़ करते हैं, आइए इसको सीखते हैं। बाई का यूज़ हम लोग तब करेंगे जब आखिरी समय दिखाना होगा, एंडिंग समय दिखाना होगा। बिफोर का यूज़ हम लोग तब करते हैं जब गिवन टाइम से थोड़ा पहले कोई काम करना हो। इस बात को आप थोड़ा ठीक से समझिए। जैसे हम कहें कि आपका एसएससी में सिलेक्शन या आपका एसएससी, आपका एसएससी जो बोर्ड है वो आपका SSC cgl का या CHSL का एग्ज़ाम 15 मई तक ले चुका रहेगा। अब देखिए 15 मई तक हम यूज़ कर रहे हैं फिफ्टींथ मई। अब फिफ्टींथ मई तक यानी फिफ्टींथ मई को यदि इंक्लूड करने का सेंस होगा तो हम यूज़ करेंगे बाई। अब यदि हम लिखते हैं यहाँ पे बाई फिफ्टींथ ऑफ मई, इसका मतलब ये है कि 15 मई के पहले भी हो सकता है, जैसा कि आपका शेड्यूल है एग्जाम कब से है भाई, तो अप्रैल में है, ठीक है। तो अप्रैल में है, लास्ट ऑफ अप्रैल में है, तो लास्ट ऑफ अप्रैल से लेके फिफ्टींथ ऑफ मई तक हो जाना चाहिए। यदि बाई का यूज़ हम करते हैं तो वो सिक्सटींथ ऑफ मई नहीं जाना चाहिए, यानी 16 मई नहीं हो सकता, ठीक है। लेकिन हम यहाँ पे यदि बाई की जगह बिफोर का यूज़ कर दें, किसका यूज़ कर दें, तो हम यदि बिफोर का यूज़ कर दें, इसका मतलब ये होगा कि लास्ट ऑफ अप्रैल से लेके वो कब तक जा सकता है, मैक्सिमम 14 मई तक जा सकता है। 15 मई उसको टच नहीं करना चाहिए। बात समझ में आ रही है? तो 14 मई को आधी रात तक वो काम हो जाना चाहिए। बात समझ में आया? तो बिफोर का मतलब है कि जो टाइम आपको गिवन होगा उसके पहले, बाय का मतलब है कि पहले भी हो सकता है, पहले अगर नहीं हुआ तो मैक्सिमम वहां तक तो जा ही सकता है, उसके आगे नहीं जाएगा, ठीक है। बात समझ में आ रही है? चलिए इसका एक एग्जाम्पल ले लें हम लोग। तो फटाफट इसका एग्जाम्पल लेते हैं। R S S C, SSC board, board will have, will have, will have conducted, will have conducted CGL, CGL exam, exam by, by fifteenth, by fifteenth May, बाय फिफ्टींथ मे, ठीक है। हम यहाँ चाहें तो बाई की जगह बिफोर का यूज भी कर सकते हैं। अब ये जब भी आपको एग्जाम में दिया जाएगा तो इसके साथ कोई ना कोई दूसरा सेंटेंस अटैच होता है, तो उस सेंटेंस के सेंस के अकॉर्डिंग हम लोग देख लेंगे कि यहाँ पे आखिरी वाला सेंस दे रहा है कि पहले वाला सेंस दे रहा है, उसके अकॉर्डिंग हम लोग यहाँ पे बाई और बिफोर को बाइफर्केट करेंगे। दोनों में अंतर स्पष्ट करके जो, जो भी सुटेबल प्रेपोजिशन होगा उसका यूज़ वहाँ पे हम लोग करेंगे, ठीक है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं और फिर अब हम आपको इसके आगे लेकर चलते हैं स्लाइड में। इसके बाद अब हम लोग पढ़ेंगे present, uh, sorry future perfect continuous. Future perfect continuous, तो ये देखिए ये रहा आपका फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस का स्ट्रक्चर। इसमें आपको ध्यान देने वाली बात ये है कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे हम लोग क्या यूज़ कर रहे हैं, फॉर फ्रॉम का यूज़ कर रहे हैं। सभी में क्या लगा हुआ है, फॉर और फ्रॉम लगा हुआ है। क्या लगा हुआ है सब में, तो सब में फॉर और फ्रॉम लगा हुआ है। तो यही सीखना है आपको। यहाँ पे सिंस का यूज़ नहीं करते, बल्कि हम लोग यहाँ पे यूज़ करते हैं फॉर और फ्रॉम का। तो फटाफट आप इसको नोट कर सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब इसके बाद इनके स्ट्रक्चर पे बेस्ड ये रहे आपके सामने कुछ सेंटेंस बेस्ड एग्जाम्पल, ठीक है। अब इसके बाद इसे जो फॉर और फ्रॉम को लेकर आपके मन में कंफ्यूजन क्रिएट होता है, आइए अब हम सबसे पहले उसको समझाते चलें। देखिए यहाँ जो फॉर और फ्रॉम मिलता है इनमें क्या डिफरेंस है। तो फॉर का यूज़ करते हैं हम लोग एंडिंग टाइम को एक्सप्रेस करने के लिए। किसको एक्सप्रेस करने के लिए? एंडिंग टाइम को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं फॉर का। और फ्रॉम का यूज़ करते हैं हम लोग इनिशियल टाइम को एक्सप्रेस करने के लिए। किसको एक्सप्रेस करने के लिए? इनिशियल टाइम को एक्सप्रेस करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं फ्रॉम का। किसका यूज़ करते हैं? तो हम लोग यूज़ करते हैं फ्रॉम का, ठीक है। अब इनिशियल क्या है, एंडिंग क्या है, इसको आप समझिए। जैसे मान लीजिए आप SSC CGL exam में अपीयर हो रहे हैं और आपकी दिली तमन्ना है, आपके मन में इच्छा है कि आप इनकम टैक्स इंस्पेक्टर बने, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, भगवान करें आप जल्दी से जल्दी IT inspector बन जाएं, इनकम टैक्स इंस्पेक्टर आप बन जाएं। अब हम यदि आपसे कहें कि आपकी ज्वाइनिंग दिसंबर, आपकी ज्वाइनिंग दिसंबर 2023 तक हो चुकी रहेगी, ठीक है, तो यदि आपकी ज्वाइनिंग दिसंबर 2023 में होगी तो दिसंबर 2023 में आपका जो सर्विस है, आपका जो जॉब है, वो कंटिन्यू होकर इसके आगे चलेगा, यानी कि ये आपके जॉब का, ये आपके वर्किंग प्रोफाइल का इनिशियल टाइम होगा। लेकिन मान लीजिए आपके पापा जी, आपके अंकल या आपके कोई जान पहचान वाले रिश्तेदार कोई इनकम टैक्स इंस्पेक्टर हो या किसी, अ, सरकारी विभाग में कहीं भी काम करते हों और उनके काम करने का आखिरी तिथि ये हो, आखिरी समय ये हो, दिसंबर 2023 में वो रिटायर्ड हो जाएंगे, तो एंडिंग टाइम दिखाना हो तो इसके लिए हम लोग यूज़ करेंगे फॉर, और यदि ज्वाइनिंग वाली बात होगी, इनिशियल टाइम वाली बात होगी, इनिशियल टाइम वाला सेंस होगा, तो इसके साथ हम लोग यूज़ करेंगे फ्रॉम का। बात समझ में आई? आइए एक इसका एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग और फिर यहाँ से चलते हैं आगे।
You, you will have been, have been working, working as, as an inspector, as an inspector here, here for, for December, for December 2023। ठीक है, अब आप जरा देखिए, अब आपके लिए हम बात कर रहे हैं तो आपके रेफरेंस में बात करें तो आपका जॉब दिसंबर 2023 से शुरू होगा कि दो-, दिसंबर 2023 में जाके ख़त्म हो जाएगा? क्या होगा? तो आपका शुरू होगा। शुरू होगा अर्थात आपके लिए ये इनिशियल होगा। इनिशियल होगा तो हम लोग क्या यूज़ करेंगे? इनिशियल वाले केस में हम लोग यहाँ पे क्या यूज़ करेंगे? तो हम लोग क्या करेंगे, फॉर की जगह यूज़ करेंगे यहाँ पे फ्रॉम का। किसका यूज़ करेंगे? फॉर की जगह फ्रॉम का यूज़ करेंगे। बात समझ में आ गई? तो आइए अब इस कॉन्सेप्ट पर बेस्ड हम कुछ एग्जाम्पल देखते हैं जो आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए। ये रहा आपके सामने एग्जाम्पल। अब आप इस क्वेश्चन को ज़रा ध्यान से देखिए, इसमें आपको क्या दिखाई दे रहा है। सबसे पहले यहाँ देखिए हैव डिक्लेयर्ड, यानी प्रेजेंट में चर्चा चल रही है। अब यहाँ देखिए will face the worst job depression since the great depression because of the Covid pandemic. मतलब इसको जरा सेंटेंस को ठीक से पढ़िए, इसको थोड़ा सा समझने का प्रयास कीजिए। Economist have declared that, economist ने जो अर्थशास्त्री लोग थे उन लोगों ने घोषणा किया है। क्या घोषणा किया है कि 2020 के जो ग्रेजुएट्स होंगे उनको सबसे ज़्यादा जॉब डिप्रेशन का सामना करना पड़ेगा। उनको सबसे ज़्यादा जॉब डिप्रेशन का सामना करना पड़ेगा, या वो लोग सबसे ज़्यादा जॉब डिप्रेशन का सामना कर रहे होंगे। कब से? तो जब से कोविड पेंडेमिक आया तब से। यानी ये काम कोविड पेंडेमिक से शुरू होके कंटिन्यू है, यानी किसी भी टाइम इंटरवल में ये काम कंटिन्यू होके और उसके बाद आगे कंटिन्यू है, कंटिन्यू है, फ्यूचर के रेफरेंस में बात हो रही है। तो हम लोग यहाँ पे क्या यूज़ करेंगे? हम लोग यूज़ करेंगे परफेक्ट कंटिन्यूअस। तो अब आप आइए यहाँ पे परफेक्ट कंटिन्यूअस जरा ढूंढिए। Will face, अब इसमें करेक्ट आंसर हमको नहीं ढूंढना है, हमको सिर्फ वो सेक्शन बताना है जिसमें ग्रामेटिकल एरर है। तो जिसमें ग्रामेटिकल एरर है वो कौन सा सेक्शन है? Will face वाला। अब आइए will face वाला ऑप्शन आप देख लीजिए, will face यहाँ पे लिखा हुआ है, यानी हमारा करेक्ट आंसर क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर डी बनेगा। ठीक है, चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग चलेंगे conditional sentense की तरफ। कहाँ चलेंगे अब हम लोग? तो हम लोग चलेंगे conditional sentense की तरफ, जिससे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलते हैं। अब conditional sentense सबसे पहले होता क्या है? जैसे अभी अभी हम आपको बता रहे थे टाइम और कंडीशन इंडिकेटिंग वर्ड, यदि तुम मुझे कहते तो हम ऐसा काम करते। जैसे आपने एक स्वतंत्रता सेनानी जो हमारे थे उनका जो एक टैगलाइन हम लोग यूज़ करते, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। ठीक है, कौन थे वो, याद है?
तो तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। ये कंडीशन है, तुम मुझे खून दोगे तो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, यदि तुम मेरा बुक वापस कर दोगे तो मैं तुम्हें नया बुक दूंगा। ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो इस प्रकार का ये जो कंडीशन होता है इसको हम लोग कहाँ रखते हैं, तो इसको हम लोग फ्यूचर इंडिफिनिट वाले में। बात समझ में आ रही है। अब यहाँ पे कौन सा conditional sentense है भाई, इसको हम लोग थोड़ा समझने का यहाँ पे प्रयास करें कि ये कौन सा conditional sentense है। सर आप यहाँ पे क्या समझाना चाह रहे हैं? अब हम यहाँ पे जो समझाना चाह रहे हैं उसको हम लोग कहते हैं कोरी कल्पना। क्या कहते हैं? कोरी कल्पना। क्या कहते हैं हम लोग? तो हम लोग इसको कहते हैं कोरी कल्पना। अब ये कोरी कल्पना कौन सी है भाई, इसको जरा आप ठीक से समझिए। तो ये रहा सबसे पहले आपका हेडिंग conditional sentense. ठीक है, अब conditional sentense में कितने टाइप के पढ़ने हैं, तो हम पहले टाइप में चल रहे हैं। टाइप वन का चार स्ट्रक्चर होता है। कितना स्ट्रक्चर होता है? चार, फोर स्ट्रक्चर होते हैं इसके। अब सारे स्ट्रक्चर को हम समझाते चलिए आपको। इसमें आप देखिएगा इफ के साथ आपको यहाँ पे दिखाई देगा वर। क्या दिखाई देगा? वर। अब इफ के बाद यहाँ सब्जेक्ट भी होता है, इफ के बाद यहाँ सब्जेक्ट भी होता है। चलिए हम आपको सब्जेक्ट लिख ही देते हैं, वरना आप में से बहुत सारे बच्चे थोड़े से कंफ्यूज भी हो सकते हैं। तो इफ के बाद यहाँ सब्जेक्ट रहेगा, सब्जेक्ट चाहे जो भी हो, सिंगुलर हो या प्लूरल हो, या तो यहाँ पे वर का यूज़ किया जाएगा या फिर यहाँ पे मेन वर्ब हो तो वर्ब का सेकंड फॉर्म यूज़ किया जाएगा। कौन सा फॉर्म यूज़ किया जाएगा? तो वर्ब का सेकंड फॉर्म यहाँ पे यूज़ किया जाएगा। इस बात को आप ध्यान दीजिएगा और यहाँ पे हम जैसे आपको बता रहे हैं ठीक वैसे ही यहाँ पे इसको समझने का प्रयास कीजिएगा भाई। ठीक है, एकदम पूरे कंसंट्रेशन के साथ एक सेकंड के लिए भी अब आप यहाँ बोर्ड से ध्यान को नहीं हटाएंगे, आप अपने वीडियो से खुद को अलग मत कीजिएगा, इसको समझ के ही इसके बाद आपको जहाँ जाना है जो करना है कीजिएगा। ठीक है, चलिए तो बिल्कुल कंसंट्रेशन के साथ आप इस वीडियो को यहाँ पे देखिए। इफ के साथ सब्जेक्ट हो, सब्जेक्ट चाहे सिंगुलर हो या प्लूरल हो, यहाँ पे ही लिखा हो, सी लिखा हो, इट लिखा हो, दे लिखा हो, वी लिखा हो, वाई लिखा हो, यू लिखा हो, कुछ भी लिखा हो, हमें कोई मतलब नहीं है। इसके साथ हमेशा यूज होगा वर। क्या यूज होगा? हेल्पिंग वर्ब के रूप में हमेशा यूज होगा वर। यहाँ पे ही लिख दे तो भी ही के साथ वॉज लगाते हैं हम लोग पास में, लेकिन यहाँ पे क्या लगेगा? तो यहाँ पे लगेगा वर, ही वर। बात को ठीक से समझिए। और फिर इसके बाद यहाँ जो दूसरा पार्ट आएगा, जो दूसरा सेंटेंस लिखा जाएगा, उसमें हम लोग सब्जेक्ट के साथ क्या यूज करते हैं? तो इसमें हम लोग यूज करते हैं वुड प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। क्या यूज करते हैं? वुड प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज करते हैं। ठीक है, अब देखिए दूसरा इसका जो फॉर्मेट होता है, इसके दूसरे फॉर्मेट में कुछ नहीं करते, इसको हम लोग उठा के पहले कर देते हैं, इसको उठा के बाद में कर देते हैं। आइए हम इसको थोड़ा सा यहाँ पे लिख के आपको समझाते चले। तो सब्जेक्ट के साथ आ जाएगा वुड, वुड के साथ आ जाएगा यहाँ पे वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। ये फर्स्ट पार्ट हो गया। अब सेकंड पार्ट क्या हो जाएगा? If plus subject plus were, if plus subject plus were, या यहाँ पे वर्ब का सेकंड फॉर्म। ठीक है, बात समझ में आ रही है।
इसका जो थर्ड फॉर्मेट है उसमें हम लोग क्या करते हैं, तो थर्ड फॉर्मेट में हम लोग को सीखने को ये मिलता है कि यदि यहाँ पे इफ़ का यूज़ नहीं करना हो, यदि यहाँ पे इफ़ का यूज नहीं करना हो तो इफ़ की जगह हम लोग यूज़ करते हैं वर का। किसका यूज़ करते हैं? वर का यूज़ करते हैं, बाकी चीज़ें सेम रहती है। अब देखिए यदि इफ़ की जगह वर का यूज़ कर लेंगे तो क्या मिलेगा हमें, ये देखिए वर आ गया। अब वर आ गया तो वर के बाद क्या बचा, यहाँ पे सब्जेक्ट बचा, इफ़ तो गायब हो गया, ठीक है। और यदि यहाँ पे मेन वर्ब यूज किया गया हो तो यहाँ पे डिड आ जाएगा, did plus subject plus verb की फर्स्ट फॉर्म हो जाएगी। बट वो रेयर केस में आपके एग्जाम में दिखाई पड़ता है, अभी तक आपके SSC में नहीं पूछा गया। आपके SSC में जो पूछा गया वो यही पूछा गया, इसलिए यही फॉर्मेट हम आपको बता रहे हैं। तो ये हो जाएगा हमारा फर्स्ट पार्ट और second part as it is रहेगा, यानी कि subject plus would plus verb का फर्स्ट फॉर्म रहेगा, subject plus would plus verb का फर्स्ट फॉर्म ही रहेगा, ठीक है। बात समझ में आ रही है। अब इसका जो फोर्थ फॉर्म है इसको भी थोड़ा समझते चले। फोर्थ फॉर्म में हम लोग क्या करते हैं, जो तीसरा स्ट्रक्चर है इसको हम लोग फिर से इसके सीक्वेंस को आपस में रिवर्स कर देते हैं, अर्थात हम लोग लिखते हैं ए, हाँ यहाँ पे हम लोग फिर से क्या लिखेंगे, तो हम लोग लिखेंगे subject plus would plus verb का first form, subject plus would plus verb का first form, subject plus would plus verb का फर्स्ट फॉर्म लिखेंगे, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लिखेंगे। ये हमारा फर्स्ट पार्ट हो जाएगा और सेकंड पार्ट फिर से वही रहेगा, verb plus subject, verb plus subject रहेगा, ठीक है। अब आपके मन में ख्याल आएगा सर इस स्ट्रक्चर का यूज हम लोग कब करते हैं, कैसी बात को बताने के लिए करते हैं, तो आप यहाँ पे थोड़ा सा रुक के समझिए। इस स्ट्रक्चर का यूज हम लोग ऐसी बात को बताने के लिए करते हैं, ऐसी कल्पना को बताने के लिए करते हैं जिसके पूरे होने की संभावना नहीं होती, जिसको हम लोग कहते हैं कोरी कल्पना। जैसे आप यदि, अ, स्कूल कॉलेज में ये आपके बुक में आपका ऐसे का जो बुक होता था उसमें एक ऐसे होता था, यदि मैं प्रधानमंत्री होता, if I were a PM, ठीक है। तो अब आप जरा ध्यान दीजिए, उसमें लिखा होता था, आप कभी खोल के उसको पढ़े हो तो देखे होंगे उसमें लिखा होता है यदि मैं देश का प्रधानमंत्री होता तो देश का पूरा खजाना हथिया लेता, ठीक है, अपने घर में रख लेता, ठीक है, और जो भी मेरा विरोध करता मैं उसके मर्डर करवा देता, हत्या करवा देता। तो ऐसा संभव नहीं है, लेकिन फिर भी ऐसी कल्पना एक्सप्रेस की जाती है। तो ऐसे ही बातों को बताने के लिए, ऐसे ही कल्पना को दिखाने के लिए हम लोग इस फॉर्मेट का यूज़ करते हैं। जैसे यदि मैं सलमान खान होता तो प्रियंका चोपड़ा से शादी कर लेता, ठीक है, यदि मैं दीपिका पादुकोण होती तो किसी और से शादी कर लेती, वगैरह वगैरह। तो न तो ऐसा है और न ऐसा होने वाला है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। यदि मैं चिड़िया होता तो उड़कर तुम्हारे पास चला गया होता, ठीक है। ऐसी बातों को बताने के लिए इस फॉर्मेट का यूज़ हम लोग करते हैं। आइए इसका एक एग्जाम्पल लेते हैं, फटाफट इसका एक एग्जाम्पल लेते हैं। If, if he were a bird, if he were a bird, he would fly to you, he would fly to you, यदि वो एक चिड़िया होता तो उड़कर तुम्हारे पास चला गया होता। बात समझ में आ रही है? तो ऐसी बात को बताने के लिए इस स्ट्रक्चर का हम लोग यूज करते हैं। आइए अब इसके बाद चलते हैं हम अगले स्लाइड में, और अगले पेज में हम आपको conditional sentense टाइप टू से इंट्रोड्यूस करते चलें। देखिए conditional sentense टाइप टू का फॉर्मेट क्या है, इसको भी ठीक से समझिएगा, क्योंकि conditional sentense में जितने भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसमें सबसे ज़्यादा संभावना होती है conditional sentense टाइप टू से और फिर conditional sentense टाइप वन से। ठीक है, कंडीशनल में भी हम आपको बता रहे हैं किसके प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है, तो इसके प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होती है, और फिर टाइप वन की जो अभी अभी हम लोग पढ़ चुके हैं। देखिए इसका फॉर्मेट क्या है कि इफ़ के साथ यदि आपको यहाँ पे हैड दिखाई पड़े, हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई दे, इफ़ के साथ क्या मिलेगा तो हैड का थर्ड फॉर्म, सब्जेक्ट यहाँ बीच में रहेगा। ठीक है, तो ये फर्स्ट पार्ट में रहेगा, तो सेकंड पार्ट में आपको देखने को मिलेगा subject plus would, subject plus would have plus verb का थर्ड फॉर्म मिलेगा, ये सेकंड पार्ट में। ठीक है, अब इसके भी चार फॉर्मेट होते हैं, चारों फॉर्मेट वैसे ही है जैसे ये टाइप वन था। अब ये देखिए टाइप टू का स्ट्रक्चर नंबर बी, इसमें क्या होगा, यहाँ पे आ जाएगा subject plus would, subject plus would have plus verb का third form, subject plus would have plus verb का थर्ड फॉर्म, ये आ जाएगा फर्स्ट पार्ट में, तो सेकंड पार्ट में आ जाएगा if, if plus had plus verb का थर्ड फॉर्म। अब यहाँ पे इफ का आई जो होगा वो स्मॉल रहेगा, इफ का आई कैसा रहेगा, स्मॉल रहेगा, चूंकि ये सेंटेंस के बीच में आ गया। ठीक है, अब इसका जो थर्ड फॉर्मेट है टाइप सी, उसमें क्या होता है, तो फिर यहाँ पे इफ़ का यूज़ नहीं करना हो तो जैसा कि हमने आपको टाइप वन में बताया था कि यदि वहाँ पे टाइप वन में इफ़ का यूज़ नहीं करना था तो हम लोग किसका यूज़ कर रहे थे, हम लोग यूज़ कर रहे थे वर का। किसका यूज़ कर रहे थे, वर का। इन द सेम वे यहाँ भी वही काम करते हैं, यहाँ पे यदि इफ़ का यूज़ नहीं करना हो तो यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब हम लोग हैड का यूज़ करेंगे, तो हमारा स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा, had plus subject plus verb का third form, had plus subject plus verb का थर्ड फॉर्म यह आ जाएगा फर्स्ट पार्ट में। सेकंड पार्ट में क्या होगा, सेकंड, सेकंड पार्ट में होगा subject plus would, subject plus would have plus verb का third form, subject plus would have plus verb का थर्ड फॉर्म आ जाएगा। और इसी प्रकार से इसका जो चौथा फॉर्मेट है उसमें हम लोग क्या करते हैं, तो थर्ड वाले के पार्ट को आपस में इंटरचेंज कर देते हैं। तो इसकी यदि हम लोग बात करें तो इसका स्ट्रक्चर क्या बनेगा, सब्जेक्ट प्लस वुड है प्लस वर्ब का third form, subject plus would है प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, ये एक पार्ट हो जाएगा। दूसरा पार्ट क्या बनेगा, तो had plus subject plus verb का थर्ड फॉर्म। बात समझ में आ गई। अब इसका, इस स्ट्रक्चर का यूज हम लोग कब करते हैं, कैसी बात को बताने के लिए करते हैं, आइए हम लोग इसकी चर्चा थोड़ी बहुत करते हैं। इस स्ट्रक्चर का यूज हम लोग ऐसी बात को बताने के लिए करते हैं जो पॉसिबल था, जो किया जा सकता था, लेकिन किसी भी कारणवश वो कंप्लीट नहीं हो सका और अब उसके इनकम्प्लीट होने का दुख, अफसोस या पश्चाताप हम लोगों को हो रहा हो या उसको जाहिर करना हो। जैसे यदि हम लोग ठीक से पढ़े होते तो आज एसएससी में सिलेक्ट हो गए होते। देखिए पढ़ा जा सकता था, ये संभव था कि नहीं, बिल्कुल संभव था, लेकिन हम लोगों ने ठीक से नहीं पढ़ा, इसलिए एसएससी में पिछले साल सिलेक्शन नहीं हुआ। बात समझ में आ रही है? और पिछले साल सिलेक्शन नहीं हुआ, इसका अब हम लोगों को दुख हो रहा है, अफसोस हो रहा है, पश्चाताप हो रहा है।
बात समझ में आया? आइए इसका भी एक एग्जाम्पल लेते हैं, इसका भी एक एग्जाम्पल लेते हैं। If, if, if I had, if I had studied, if I had studied well, I would have, I would have selected, I would have selected in, in SSC last year, last year. ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो ये थे आपके conditional sentense type 1 and type 2, conditional sentense type 1 and type 2। अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं, कुछ और भी conditional sentense होते हैं और वो बेहद आसान है, उसमें समझने का कुछ है ही नहीं। अब देखिए अगला क्या होता है आपका, तो अब आपको मिलेगा विश। क्या मिलेगा आपको? मिलेगा विश। ये फर्स्ट पार्ट में मिलेगा, ठीक है। जैसे conditional sentense टाइप 1 में जो था वो कोई भी फर्स्ट पार्ट में आ सकता था, कोई भी सेकंड पार्ट में आ सकता था, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पे क्या करना है कि ये विश वाला पार्ट हमेशा पहले ही आपको दिखाई देगा। अब यहाँ पे सिर्फ आपको एक ही बात ध्यान रखना है कि ये पास्ट में है या प्रेजेंट में है, पास्ट में है या प्रेजेंट में है। अब यदि ये पास्ट में होगा तो इसमें ईडी लगा होगा, पास्ट में होगा तो क्या लगा रहेगा, ईडी लगा रहेगा, अर्थात यहाँ पे वर्ब का सेकंड फॉर्म विश्ड यूज किया गया होगा। और यदि ये प्रेजेंट में होगा तो या तो सब्जेक्ट प्लूरल होगा तो विश दिखाई देगा, सब्जेक्ट सिंगुलर होगा तो विशेष दिखाई देगा। बात समझ में आ रही है। अब इनका कॉन्सेप्ट ये है जो आपके एग्जाम में देखने को मिलता है कि यदि विश वाला पार्ट प्रेजेंट में हो तो इसके बाद जो दूसरा सेंटेंस आएगा ये लिखा जाएगा पास्ट इंडेफिनिट, यानी वर्ब के सेकंड फॉर्म में। पास्ट इंडेफिनिट यहाँ यूज करेंगे। क्या यूज करेंगे, तो यहाँ हम लोग यूज करते हैं पास्ट इंडेफिनिट। क्या यूज करते हैं, पास्ट इंडेफिनिट यूज करते हैं। और यदि विश वाला पार्ट यदि पास्ट में हो तो यहाँ पे हम लोग यूज करते हैं पास्ट परफेक्ट। क्या यूज करते हैं, पास्ट परफेक्ट का यूज करते हैं। किसका यूज करते हैं, पास्ट परफेक्ट का यूज करते हैं। अर्थात यहाँ पे हम लोग क्या यूज करेंगे, तो यहाँ पे हम लोग यूज करते हैं हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब दूसरी बातें हम आपको समझाते चले कि इस वर्ब के सेकंड फॉर्म की जगह आपको वुड, वुड प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म भी देखने को मिल सकता है। ठीक है, ये दोनों सेम है। अब ये जो है ये देखिए हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, इसकी जगह आपको वुड हैव प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म देखने को मिल सकता है। वुड हैव प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म आपको देखने को मिल सकता है। ठीक है, दोनों सेम है, क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, कुछ और भी conditional sentense हम आपको पढ़ाते चले। तो एक दो और होते हैं, वो क्या है भाई, तो as if as though, as if as though, इन दोनों का मीनिंग सेम है, इन दोनों का मीनिंग सेम है। इनके साथ भी विश वाला कॉन्सेप्ट काम करता है। क्या कॉन्सेप्ट काम करता है भाई? तो यदि फर्स्ट पार्ट प्रेजेंट में होगा, फर्स्ट पार्ट किसमें होगा? प्रेजेंट में होगा, तो सेकंड पार्ट जो होगा वो पास्ट इंडेफिनिट में रहेगा। किसमें रहेगा? पास्ट इंडेफिनिट में रहेगा। किसमें रहेगा? Past indefinite. अब पास्ट इंडेफिनिट का मतलब हम पहले आपको बता चुके हैं। पास्ट इंडेफिनिट का मीनिंग क्या है भाई? तो वर्ब का सेकंड फॉर्म या वुड प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ठीक है। अब वुड की जगह शुड भी हो सकता है, लेकिन आपके एग्जाम में वो सब देखने को नहीं मिलता। आपके एग्जाम में मैक्सिमम केसेस में, मैक्सिमम क्या अभी तक जो पूछा गया उसमें 99.99% केस में वुड प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म पूछा गया या वर्ब का सेकंड फॉर्म पूछा गया, ठीक है। तो आप इतना भी याद रखेंगे, आपका काम हो जाएगा। और यदि इनके पहले यहाँ जो सेंटेंस गिवन रहेगा वो यदि पास्ट में होगा, किसमें रहेगा? पास्ट में रहेगा। तो अब इफ, एज इफ या एज दो के बाद अब जो यहाँ पे दूसरा सेंटेंस यूज किया जाएगा ये रहेगा पास्ट परफेक्ट में। किसमें रहेगा? तो ये रहेगा पास्ट परफेक्ट में। अब जरा ध्यान दीजिए, पास्ट परफेक्ट का मीनिंग क्या है भाई? तो पास्ट परफेक्ट, पास्ट परफेक्ट का मतलब होता है हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। क्या होता है? हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म या वुड हैव प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो दोनों में से कोई भी अवेलेबल हो सकता है। अब एज इफ एज दो का मीनिंग क्या होता है? तो मानो कल्पना करो, जैसे मान लीजिए हमारी आपकी लड़ाई हो गई दस मिनट पहले, बहुत भयानक लड़ाई हुई हो, ठीक है, किसी भी दो व्यक्ति में बहुत भयानक लड़ाई हुई, मान लीजिए एक हस्बैंड और एक वाइफ है, ठीक है, तो दोनों हस्बैंड वाइफ हैं और दोनों में जम के लड़ाई हो गई, हम तुमको डाइवोर्स दे देंगे, हम भी तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहते, हम भी सोच ही रहे थे कि कब तुमसे मुक्ति मिले, ऐसी भयानक वाली लड़ाई हो गई, ठीक है, दोनों अपने अपने घर चले गए या मान लीजिए दोनों घर से भाग गए और थोड़ी देर के बाद दोनों एक साथ कहीं भी आपको दिखाई दे, किसी पार्क में, घर में, कार में, ठीक है, दोनों अगर एक साथ एकदम हाथ में हाथ डाले हुए घूम रहे हों तो आपको देख के आश्चर्य होगा, अरे अभी थोड़ी देर पहले इन दोनों में ऐसी लड़ाई हुई थी जैसे दोनों एक दूसरे को हमेशा हमेशा के लिए भूल जाएँगे और दोनों अभी एक दूसरे के साथ ऐसे दिखाई दे रहे हैं जैसे कभी इनके बीच लड़ाई हुआ ही नहीं था, ठीक है। तो ऐसी बात को बताने के लिए वो ऐसे बिहेव करती है जैसे वो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर हो, ठीक है, बात समझ में आ रही। तो ऐसी कल्पना को बताने के लिए इनका यूज हम लोग करते हैं। तो इनको कैसे सॉल्व करेंगे ये आप जरा ध्यान से समझिए, हम फिर आपको रिपीट कर रहे हैं। एज इफ एज दो आपको कहीं भी सेंटेंस में दिखाई दे तो आप उसके पहले यहाँ जो सेंटेंस गिवन होगा आप उसका tense चेक कीजिए, इसमें वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है या वर्ब का फिफ्थ फॉर्म है या वर्ब का सेकंड फॉर्म है, ठीक है, यही आपको दिखाई पड़ता है एग्जाम में। यदि वी वन या वी फाइव हो तो हम लोग यहाँ क्या यूज़ कर लेंगे, हम लोग पास्ट एंड डिफरेंट का यूज़ कर लेंगे। यदि यहाँ पे we to हो तो हम लोग यूज़ कर लेंगे पास्ट परफेक्ट का।
और ठीक इसी तरीके से विश में भी करेंगे। विश वाला पार्ट यदि प्रेजेंट में हो, अर्थात विश हो या विशेष हो, तो इधर ये वाला यूज करेंगे, और यहाँ पे विश्ड हो तो ये वाला फॉर्मेट यूज करेंगे। ठीक है, बात समझ में आ रही है। और इनसे रिलेटेड ये जो conditional sentence type one and type two थे, इसको आप कैसे सॉल्व करेंगे, इसको फिर हम आपको समझाते चले। एग्जाम का जो क्वेश्चन है आप उसको कैसे सॉल्व करेंगे या एग्जाम में अपीयर होंगे तो कैसे सॉल्व करेंगे। आपको सिंपली देखना है कि इफ के साथ क्या दिया हुआ है, तो या तो ये पार्ट आपको मिलेगा या तो ये पार्ट मिलेगा। दोनों पार्ट यदि करेक्ट हो तो सेंटेंस में कोई एरर नहीं है, दोनों में से कोई एक पार्ट करेक्ट हो तो दूसरे पार्ट को चेक कर लीजिए। आपको वुड have plus verb का थर्ड फॉर्म दिखाई दे तो आप चेक कीजिए इसके पहले वाले में इफ प्लस हैड वाला फॉर्मेट गिवन है या नहीं, if plus had plus verb का थर्ड फॉर्म वाला फॉर्मेट गिवन है या नहीं। यदि पहले पार्ट में subject if plus subject plus had plus verb का थर्ड फॉर्म अर्थात ये वाला गिवन है तो सेकंड पार्ट में ये गिवन है या नहीं। बात समझ में आई? ये वाइस वर्सा तो हो ही सकता है। अब यहाँ इफ के जगह हैड वाला ये फॉर्मेट भी आपको दिखाई पड़, पड़ सकता है। तो यदि आपको किसी भी एक पार्ट में लेफ्ट वाला पार्ट हो या राइट वाला पार्ट हो, उसमें आपको had plus subject plus verb का थर्ड फॉर्म दिखाई दे, तो हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई दे तो उसके बाद या उसके पहले जो सेंटेंस लिखा होगा उसमें वुड have plus verb का थर्ड फॉर्म रहना चाहिए। नहीं है तो ग्रामर की गलती है। बात समझ में आ रही है? और इसी तरीके से conditional sentense टाइप वन में भी हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। यदि फर्स्ट पार्ट में हमें इफ के साथ वर दिखाई दे तो सेकंड पार्ट में वुड प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज होना चाहिए। और यदि फर्स्ट पार्ट में वर्ब प्लस सब्जेक्ट हमें दिखाई दे, वर्ब प्लस सब्जेक्ट दिखाई दे, तो सेकंड पार्ट में वुड प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म होना चाहिए, या ये वाइस वर्सा हो सकता है। ठीक है, तो इन चारों को आप याद रखें। और इसके बाद वाले ये जो conditional sentense टाइप टू थे, इनके इस फॉर्मेट को याद रखें, और फिर इस फॉर्मेट को याद रखेंगे, और फिर इस फॉर्मेट को याद रखेंगे। इसके बाद आपसे कोई भी conditional sentense पूछा जाए उसमें कहीं भी कोई भी कभी भी आपसे गलती नहीं होगी, ये इतने आसान है। तो सबसे पहले आइए, ये आपके स्क्रीन पे ये जो क्वेश्चन दिखाई दे रहा है ये किसका था? ये था फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस का, जिसको हम लोगों ने सॉल्व कर लिया था। अब यहाँ से आइए कुछ क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। यहाँ पे हम आपको सिखाने का प्रयास करते हैं। यहाँ पे देखिए आपको दो सेंटेंस दिखाई दे रहा है, एक सेंटेंस ये वाला और दूसरा सेंटेंस हम पेन का कलर चेंज कर लेते हैं ताकि आपको पहचानना और आपके लिए सीखना थोड़ा सा कॉम्परेटिवली ईजी हो जाए। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए इस सेंटेंस में आपको क्या दिखाई दे रहा है। यहाँ देखिए ये वुड दिखाई दिया, ये एक कंपनी दिखाई दिया, अर्थात ये वुड के साथ क्या है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है। अब यहाँ देखिए ये क्या दिखाई दे रहा है, हैड दिखाई दे रहा है, हैड के साथ आस्क्ड, अर्थात हैड के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई दे रहा है।
ठीक है, तो हैड के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म हो तो या तो ये पार्ट गलत या तो वो पार्ट गलत। तो अब कौन सा पार्ट सही है भाई, जरा सेंटेंस को पढ़िए। I would gladly accompany your sister, मैं खुशी के साथ तुम्हारी बहन का साथ देता, उसको कंपनी देता। If you had asked him, यदि तुम उसे पूछे होते, तो पूछा तो जा सकता था, संभव था। ठीक है, जो काम संभव था, संभव होने के बावजूद किसी भी कारणवश नहीं हो सका, उसको बताने के लिए हम लोग कौन सा टेन-, अ, कौन सा conditional sentense यूज करते हैं, सेकंड वाला कंडीशनल सेंटेंस टाइप 2, जिसमें हम लोग हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म और वुड हैव प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज कर रहे थे। ठीक है, अर्थात कि ये वाला पार्ट हमारा करेक्ट हो गया। अब हमें यहाँ पे क्या करना होगा, I would have gladly, I would have gladly. ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो ये पार्ट हमारा रॉन्ग हो गया। हमें क्या लिखना होगा, I would have gladly accompany your, uh, accompanied your sister. ठीक है, तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या बन जाएगा, I would have gladly accompanied your sister. यहाँ पे क्या लगेगा भाई, तो अब इसको हम थोड़ा सा लिखते चले, क्या यूज करेंगे, तो इस फर्स्ट पार्ट में हम लोग यूज करेंगे वुड हैव प्लस वर्ब का third form, would have plus verb का third form. Next second question में चलते हैं। इफ यू हैड टोल्ड, देखिए इफ यू हैड टोल्ड, फिर से ये हैड आ गया, हैड के साथ क्या आ गया, ये वर्ब का थर्ड फॉर्म आ गया, टेल टोल्ड टोल्ड। ठीक है, अब अगले पार्ट में देखिए, ये देखिए वुड की जगह माइट मिल गया। ठीक है, वुड हैव प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, ये देखिए ये वर्ब का थर्ड फॉर्म है। ठीक है, अब यहाँ पे माइट के साथ हैड नहीं आएगा, यहाँ क्या आएगा, तो यहाँ आएगा हैव, क्योंकि माइट क्या है, मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब है। ठीक है, इसीलिए हम लोग वुड हैव प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज करते हैं। अब वुड के साथ ऐसा माइट कभी आपको दिखाई पड़ सकता है, तो उसे घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। कैन का पास्ट कुड होता है तो यहाँ कुड हो सकता है वुड की जगह, विल का पास्ट वुड होता है वुड हो सकता है, सेल का पास्ट शुड होता है शुड हो सकता है, मे का पास्ट माइट होता है माइट हो सकता है। ठीक है, बात समझ में आ रही है। अब यहाँ देखिए इफ आई वॉज यू, देखिए यहाँ आई लगा हुआ है, आई के साथ साधारण तौर पे हम लोग पास्ट में क्या यूज करते हैं, तो पास्ट में आम तौर पे हम लोग यूज करते हैं वॉज का। जैसे ही के साथ हम लोग क्या यूज करते हैं, तो ही के साथ हम लोग यूज करते हैं वॉज का। ठीक है, लेकिन हमने आपको क्या बताया, कंडीशनल सेंटेंस टाइप 1 में सब्जेक्ट चाहे जैसा भी हो, सिंगुलर हो या प्लूरल हो, सबके साथ क्या यूज करना है, तो आपको यूज करना है वर। तो यहाँ पे हम लोग क्या यूज करेंगे, वॉज की जगह वर। किसका यूज करेंगे, were. If I were you, यदि मैं तुम्हारी जगह होता, आई वुड नॉट, तो ये देखिए वुड प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म की जगह आ गया वुड हैव थर्ड फॉर्म। अब यहाँ पे दोनों में एरर दिखने लगा। अब इस पूरे क्वेश्चन को जरा ठीक से पढ़िए। इफ आई वर यू, यदि मैं तुम्हारी जगह होता, ऐसा होता नहीं, ये कोरी कल्पना है। तो यहाँ पे इफ आई वर यू, और इस पार्ट में हमें क्या यूज़ करना होगा, तो हमें यूज़ करना होगा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, यानी कि ये दोनों ही पार्ट एरर था, ये आपको केवल समझाने के लिए हमने लिया था। ठीक है, ये किसी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में पूछा गया क्वेश्चन नहीं है, किसी एसएससी में पूछा गया क्वेश्चन नहीं है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वुड ज्वाइन, क्या हो जाएगा, would join. Next last question में चले, have you not reached in time, We would have lost, यहाँ देखिए वी वुड हैव लॉस्ट, यहाँ पे देखिए यदि तुम ठीक समय पर नहीं पहुँचते, यदि तुम समय पर नहीं पहुँचते, वी वुड हैव लॉस्ट, देखिए तो समय पर पहुँचा जा सकता था, ये संभव था, समय पर पहुँचना संभव था, किसी कारणवश हम लोग लेट हो गए, उसके बारे में कहा जा रहा है। तो यहाँ पे हम लोग कौन सा फॉर्मेट यूज़ करेंगे, तो conditional sentense टाइप टू का फॉर्मेट यूज़ करेंगे। तो ये देखिए ये सेकंड वाला पार्ट सही हो गया, वुड हैव प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, अर्थात यहाँ पे क्या करना होगा, इस हैव की जगह हमें यूज़ करना होगा हैड का, किसका यूज़ करना होगा, हैड का। अब देखिए ये हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, अब ये स्ट्रक्चर सही हो जाएगा, ठीक है। तो अब आइए यहाँ से आगे बढ़ते हैं और हम लोग, और यहाँ भी देखिए, यहाँ भी आपके लिए कुछ एग्जाम्पल के तौर पे हमने क्वेश्चन ले रखा है, ये भी आपके प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चन नहीं है। यहाँ देखिए इसको बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ देखिए ये आपको दिखाई दे रहा है अभी सब किसमें, प्रेजेंट में, प्रेजेंट में तो अगला किसमें मिलेगा, पास्ट इंडिफिनिट में। तो ये देखिए या तो वर्ब का सेकंड फॉर्म होना चाहिए था यहाँ पे, या फिर होना चाहिए था वुड का, वुड और वुड के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। तो यहाँ पे वुड प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगा हुआ है, ये पार्ट करेक्ट है, ठीक है। ये देखिए फिर से आपको क्या मिल गया, एज इफ, एज इफ मिल गया। एज इफ के पहले ये देखिए स्पीक्स क्या है, वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, फिफ्थ फॉर्म यानी कि ये है प्रेजेंट, तो ये प्रेजेंट है तो इधर क्या होना चाहिए, पास्ट। तो ये देखिए वर्ब का सेकंड फॉर्म लगा हुआ है, ठीक है। फिर नेक्स्ट आगे चलते हैं, ये देखिए एज इफ, एज इफ के पहले ये देखिए क्या लगा हुआ है, पास्ट। तो एज इफ के पहले पास्ट है तो उसके बाद क्या आता है, पास्ट परफेक्ट। तो ये देखिए पास्ट परफेक्ट लगा हुआ है, ये पार्ट करेक्ट है, ठीक है। आगे देखिए ये एज इफ, एज इफ के पहले क्या है, प्रेजेंट, तो इधर क्या रहेगा, पास्ट, ये भी पास्ट लगा हुआ, ये भी करेक्ट है। अगले में चलते एज इफ, एज इफ के पहले देखिए ये क्या है, प्रेजेंट, तो इधर क्या होगा, पास्ट इंडिफरेंट, तो ये देखिए पास्ट इंडिफरेंट, ये भी कैसा है, करेक्ट है। बात समझ में आ रही है। तो इस तरीके से आप आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं यदि आपके कॉन्सेप्ट क्लियर है। तो अब हम लोग आते हैं सीधा एग्जाम्पल से अलग चलते हैं और अब हम आपको लेकर चलते हैं आपके एसएससी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की तरफ। ऐसे क्वेश्चन जो conditional sentense से पूछे गए, तो आपको सामने यहाँ पे दिखाई दे रहा है। यहाँ देखिए फिर से हम आपको समझाते चले इस क्वेश्चन में आपको क्या करना है। यहाँ देखिए हेड लगा हुआ है, हेड के साथ ये वर्ब का थर्ड फॉर्म है, ठीक है। अब यहाँ देखिए इसमें इफ का यूज़ नहीं किया गया, इफ की जगह क्या यूज़ कर लिया गया, हेड का यूज़ कर लिया गया। Had you not reached in time, यदि तुम ठीक समय से नहीं पहुंचे होते, यदि तुम समय पर नहीं पहुंचे होते, तो हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म आ गया। तो सेकंड वाले पार्ट में हम लोग क्या यूज करते हैं, वुड हैव प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो अब यहाँ देखिए ये हैव दिखाई दे रहा है, ये वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई दे रहा है, ये विल है, विल को हम लोग क्या बना दें, तो विल को हम लोग बना देंगे वुड, और जैसे वुड बना देंगे हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो हमें इस क्वेश्चन में क्या करना था, हमें इस क्वेश्चन में बताना था कि एरर किस सेक्शन में है, तो एरर था वी विल हैव, ठीक है, अर्थात ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट यहाँ से आगे चलते हैं, फटाफट कुछ और क्वेश्चन हम लोग बनाते चले।
ये रहा अगला क्वेश्चन आपके लिए स्क्रीन पे। अब इस स्क्रीन पे देखिए इस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है। यहाँ देखिए वुड have plus verb का थर्ड फॉर्म दिखाई दे रहा है, वुड have plus verb का थर्ड फॉर्म दिखाई दे दिया, तो अगले पार्ट में क्या होना चाहिए, तो अगले पार्ट में होना चाहिए if plus had plus verb का थर्ड फॉर्म। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, इफ तो दिखाई दिया, अब यहाँ पे हम लोग क्या यूज कर लेंगे, हैड का यूज कर लेंगे। If he had come, come क्या है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म भी होता है और वर्ब का थर्ड फॉर्म भी होता है। Come came come coming comes, ठीक है। नेक्स्ट, तो अब इस क्वेश्चन को आप सॉल्व कर सकते हैं। इसका आंसर क्या बनेगा हमारा, इस क्वेश्चन में करना क्या था, if he had come to know. हाँ, तो इस क्वेश्चन का आंसर हो गया हमारा ऑप्शन नंबर सी, यानी करेक्ट आंसर हमें यहाँ पे चूज करना था। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलें, इन दोनों क्वेश्चन का आंसर हम लोग चलिए फटाफट बनाते हैं। तो देखिए ऊपर वाले क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा भाई, तो ऊपर वाले क्वेश्चन में देखिए फिर से यहाँ क्या दिखाई दिया, इफ, इसके पहले क्या दिखाई दे रहा है, वॉन्डर, और इफ के बाद वाले पार्ट को जरा चेक करें, हैड मिस्टेकन, यानी हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, तो if plus had plus verb का थर्ड फॉर्म, तो इसके पहले वाले पार्ट में क्या यूज करेंगे, वुड have plus verb का थर्ड फॉर्म। तो इस क्वेश्चन में करना क्या था, हम लोग को एरर बताना था, एरर बताना था, तो इसमें एरर कहाँ पे है भाई, तो इसमें एरर बनेगा यहाँ पे, he wonder for a moment if he had mistaken the direction. तो हमारा आंसर क्या बनेगा, आंसर बनेगा ये वॉन्डर वाला सेक्शन, ठीक है। नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन में चले, I would have died if he did not dress. ये देखिए did not dress, ये देखिए इफ के साथ या तो वर या तो वर्ब का सेकंड फॉर्म, देखिए ये वर्ब का सेकंड फॉर्म आ गया, did plus verb का फर्स्ट फॉर्म, तो ये पास्ट एंड डिफरेंट हो गया। इधर क्या मिलेगा, वुड प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, क्या मिलेगा, वुड प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। तो यहाँ होना चाहिए था वुड प्लस वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, यानी कि एरर है इस वाले सेक्शन में ऑप्शन नंबर डी में, ठीक है। तो आप देख पा रहे हैं क्वेश्चन कितने आसानी से बन रहा है बिना हिंदी मीनिंग जाने हुए। तो आपका अप्रोच इसी तरीके से आपके एग्जाम में होना चाहिए। अब इस क्वेश्चन में देखिए, ये भी आपके CHSL 2020 में पूछा गया क्वेश्चन है। हैड हैड के साथ यहाँ वर्ब की I N G form, तो सबसे पहले है कि have had had having has, in have के पांचों में से किसी भी फॉर्म के साथ कभी भी I N G form नहीं आता। हमने आपको बता रखा है कि have family के साथ वर्ब का कौन सा फॉर्म आता है, वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है। ये बात हम आपको प्रेजेंट प्रेजेंट परफेक्ट से ही बताते आ रहे हैं, ठीक है। अगले पार्ट में देखिए क्या लगा हुआ है, वुड have plus verb का थर्ड फॉर्म, तो वुड have plus verb का थर्ड फॉर्म है, यहाँ क्या होना चाहिए था, हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो जरा आंसर देख लें हम लोग, हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म है क्या कहीं पे, ये रहा आपका ऑप्शन नंबर बी, क्या रहा ऑप्शन नंबर बी। तो हमारा आंसर बनेगा had you not in interfered, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये देखिए क्वेश्चन, यहाँ पे देखिए वुड हैव प्लस वर्ब का third form, would have plus verb का थर्ड फॉर्म, तो इफ के साथ क्या आएगा, इफ के साथ हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म आएगा। तो यहाँ पे क्या करें, हैड रिसीव्ड, देखिए हैड रिसीव्ड है तो ये आंसर हो गया आपका ऑप्शन नंबर डी। क्या बना, ऑप्शन नंबर डी बना। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलते हैं, दैट मैन वुड हैव, देखिए यहाँ पे वुड हैव प्लस वर्ब का third form, would have plus verb का थर्ड फॉर्म, और यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है, वर्ब का सेकंड फॉर्म। तो यहाँ क्या होना चाहिए था, if plus had plus verb का थर्ड फॉर्म, यानी करेक्ट आंसर बनना चाहिए हमारा if you had gone, if you had gone. तो इसका जरा आंसर देखें हम लोग, इसमें करना क्या है, इसमें एरर हमें फाइंड करना था। इस क्वेश्चन का आंसर क्या बना, ऑप्शन नंबर डी, इस वाले सेक्शन में एरर है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन एक और है आपके सामने, ये देखिए यहाँ पे विश, विश वाला पार्ट किसमें है, ईडी लगा हुआ है, यानी कि ये चला गया पास्ट में, तो इसके बाद कौन सा आएगा, पास्ट परफेक्ट। पास्ट परफेक्ट यानी कि हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म या वुड हैव प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो देखिए यहाँ पे क्या होना चाहिए था, इसमें आपको बताना है एरर यहाँ पे, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे, इसका करेक्ट आंसर यहाँ पे हमारा बनेगा option number A, had plus verb का थर्ड फॉर्म लगा देंगे तो हैड कम क्या हो जाएगा, पास्ट परफेक्ट में चला जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ चले, it was cloudy in the morning, it was cloudy in the morning. सुबह में कैसा था, क्लाउडी था मौसम, but the sun is shining now now. अब यहाँ देखिए यहाँ क्या लगा हुआ है, नाउ लगा है, नाउ लगा हुआ है तो सेंटेंस किसमें रहेगा, प्रेजेंट कंटिन्यूअस में, और ये सेंटेंस किसमें, प्रेजेंट कंटिन्यूअस में है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, नो इंप्रूवमेंट। इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा, नो इंप्रूवमेंट, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोगों का tense का स्लाइड अब समाप्त होता है। tense के क्लास को हम लोग यहाँ पे अब समाप्त करेंगे। एक लास्ट क्वेश्चन इसको बनाते हैं। यहाँ पे देखिए if he does not score 40% in all the subjects, यदि अब यहाँ पे देखिए मीनिंग छोड़ देते हैं हम लोग, मीनिंग समझने को जरूरत नहीं। यहाँ पे देखिए इफ के साथ क्या दिखाई दे रहा है, ये डू डज दिखाई दे रहा है, ठीक है। और अगले पार्ट में देखिए क्या दिखाई दे रहा है, वुड प्लस वर्ब का first form, would be plus ये वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। अब आपको एरर यहाँ पे बताना है, यहाँ पे बताना है, तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, जरा आइए ऑप्शन की तरफ देखें और एक बार मीनिंग को भी समझते चले। If he does not score 40%, यदि वो 40% स्कोर नहीं करता है इन ऑल द सब्जेक्ट्स, सारे सब्जेक्ट्स में यदि उसको 40% मार्क्स नहीं आते ही वुड। अब देखिए ये चला गया फ्यूचर वाले सेंटेंस में, ये देखिए इफ के साथ क्या लगा हुआ है, प्रेजेंट, और अब यहाँ क्या चाहिए हमें, फ्यूचर वाला पार्ट चाहिए। तो हम क्या करेंगे, हम इसका आंसर करेंगे ऑप्शन नंबर डी। ये अभी आज के ही क्लास में हमने आपको फ्यूचर इंडेफिनिट पढ़ाते समय यही बात बताई थी कि दो फ्यूचर वाले सेंटेंस एक साथ आ जाए तो वो सेंटेंस जो किसी भी टाइम और कंडीशन इंडिकेटिंग वर्ड से शुरू होता है उसको हम लोग सेल विल, अ, में, अ, उसको उस सेंटेंस को हम लोग सेल विल में नहीं रखते हैं। अर्थात कि वो सेंटेंस जो वो सेंटेंस जो किसी भी टाइम और कंडीशन इंडिकेटिंग वर्ड से स्टार्ट होता है या उसके बाद आता है, उसमें सेल विल का यूज़ नहीं करते हैं। उसमें हम लोग यूज़ करते हैं प्रेजेंट इंडिफरेंट का, और प्रेजेंट इंडिफरेंट का मीनिंग था वर्ब की फर्स्ट फॉर्म या वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। सेंटेंस यदि नेगेटिव है या इंट्रोगेटिव होगा तो डू डज के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। यही हमने आपको सिखाया था, ठीक है। चलिए, तो अब यहाँ पे हमारा आंसर क्या बन जाएगा, यहाँ पे आंसर बन जाएगा, देखिए ये इफ वाला पार्ट करेक्ट हो गया, डू डज के साथ आ गया वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, वो पार्ट करेक्ट हो गया। तो सेकंड पार्ट किसमें रहेगा, सेल विल के साथ रहेगा या प्रेजेंट इंडिफरेंट में रहेगा। तो यहाँ देखिए ये सेल विल वाला ऑप्शन अवेलेबल है हमें। यहाँ पे वॉज इनकरेक्ट, ये इनकरेक्ट इनकरेक्ट क्यों हो गया, वुड के कारण। वुड के कारण क्यों हुआ, क्योंकि विल का पास्ट होता है वुड और पास्ट यहाँ पे आ ही नहीं सकता। इज नॉट बीइंग, अब यहाँ प्रेजेंट कंटिन्यूअस दे दिया, प्रेजेंट कंटिन्यूअस आ नहीं सकता, एक ही ऑप्शन है फ्यूचर का, ठीक है। तो अब आज के इस क्लास को हम लोग यहाँ पे समाप्त करते हैं और इसी के साथ tense के अपने इस क्लास को हम लोग यहाँ पे समाप्त करते हैं, विराम देते हैं। यहाँ तक आज के क्लास तक हमने आपको tense के जितने भी कॉन्सेप्ट सिखाए बताए, वो सारे के सारे कॉन्सेप्ट आपके सारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, आपके एसएससी के द्वारा कंडक्ट किए जाने वाले सारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद इंपॉर्टेंट है, बेहद इंपॉर्टेंट है और इसके बाहर आपके एसएससी एग्जाम में कुछ भी क्वेश्चन आने वाला नहीं, ठीक है। तो यदि ये, आ, वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, शेयर करें, ठीक है। हमारे चैनल को यदि अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ज़रूर से हिट कर लीजिए, ठीक है। इन सारी चीज़ों को कर लीजिए ताकि आपको वीडियोस देखने में ज़्यादा सुविधा हो और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक इसको, ऐसे बच्चे जो, अ, आर्थिक रूप से, अ, वीक हों या किसी कारण से उनका एक दो पेपर में, अ, कुछ मार्क्स से सिलेक्शन नहीं हो पा रहा हो, ऐसे उन सारे बच्चों तक इस वीडियो को ज़रूर से पहुंचाइए, शेयर कीजिए, ठीक है। तो आज के इस क्लास को हम लोग यहीं पे विराम देते हैं, मिलते हैं हम लोग अगले टॉपिक के साथ अगले वीडियो में। आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद।